चलिए सबको आ गए हैं आई थिंक। तो डीप क्वेश्चन था, डीप कॉन्सेप्चुअल था, जैसे कि मैंने बताया था उसी तरह से था, है ना। चलिए कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था, डीप में था, जो हम बता रहे थे कि भाई बार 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 डीप में पढ़ो। हम एक टेस्ट लिए थे कुछ दिन पहले, आप लोगों का एक एग्जामिनेशन लिए थे सौ नंबर का, उसमें हम प्रॉफिट एंड लॉस, परसेंटेज, ये सब का क्वेश्चन पूछे थे मैथ वाला, और सेलेक्टेड टॉपिक पूछे थे जीके का। क्या उस टाइप का क्वेश्चन पूछा था, बताइएगा। पूछा था, ठीक है। लीज वाला का हम आपको ये दे देंगे, स्क्रीनशॉट दे देंगे, आप उसको क्लेम कर दीजिएगा, ठीक है। उसका आंसर गलत है, कुछ किताब में थर्टी ईयर दिया हुआ है तो हम वो आपको दे देंगे, आपका टेंशन मत लीजिए। चलिए अभी मेरा अगला क्वेश्चन है कि आप लोग जो टेस्ट दिए थे सौ नंबर का, जो हम एग्जाम लिए थे आपसे, क्या उस पैटर्न को मैच किया या नहीं किया क्वेश्चन पेपर? ईमानदारी से बताना भाई साहब, कमेंट खुला है, बताइए। हरिशंकर गुप्ता कह रहे हैं यस किया था, दीपेंदु घोष कह रहे हैं यस, एनके कह रहे हैं हाँ किया था, आकाश कह रहे हैं किया था, यस कह रहे हैं, अजय कह रहे हैं, शैलेंद्र कह रहे हैं यस कह रहे हैं, ठीक है। हूबहू मैच करने का बात नहीं कर रहे हैं, मतलब हूबहू क्वेश्चन पेपर एकदम वही का वही नहीं छापेगा, <laughs> लेकिन उस सब टॉपिक को टच किया था, ठीक है। चलिए ओके, तो देखो कुल मिलाकर के यही है कि हम बार बार लड़का लोगों को बोल रहे थे भाई सीरियस हो जाओ, और हम जो पैटर्न आपको पढ़ा रहे हैं, क्योंकि कोई नहीं जान सकता कि ऑनलाइन एग्जाम में क्या पूछेगा, ठीक है, इसीलिए आपको डीप में सबका नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। और डीप में हम पढ़ा रहे थे, आपको बिलीव नहीं होगा, Black Diamond नाम से व्हाट्सएप पे लड़का लोग ग्रुप बना लिया और उसमें अफवाह फैला रहा है कि भाई ये मत पढ़ो, इससे मत पढ़ो, ये तो इसी पढ़ाता है, उससे पढ़ाता है, डीप में पढ़ाता है, आलतू फालतू का चीज़ पढ़ाता है, रिक्लेमेशन पढ़ा रहा है तीन दिन से, पंप पढ़ा रहा है तीन दिन से। अरे भाई एक बार तुम देखो तो सही अपना सिलेबस को। डीप में पूछना पूछेगा भाई, डीप में पूछेगा ही, क्योंकि पहले का कंपटीशन का दौर क्या था, एक मिनट मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ आपके साथ, जस्ट अ सेकंड। पहले मेरी बातों को समझिएगा थोड़ा सा, हम बार बार कह रहे थे और अभी भी एक ही चीज़ कह रहे हैं, एक ही बात पे हम स्टिक हैं। पहले का कंपटीशन का दौर और अभी का कंपटीशन का दौर क्या है समझिएगा। 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023। 2015 की बात करें ना तो 300 पोस्ट का वैकेंसी निकलता था। 15-16 में अगर कोई एग्जाम दिए होंगे ना तो उनसे पूछिएगा, माइनिंग सरदार ओवरमेंट का जो वैकेंसी आता था ना, तीन साढ़े तीन सौ के आसपास आता था और सीट खाली रह जाता था सर, सीट खाली रह जाता था।
आपको बिलीव नहीं होगा, कैंडिडेट नहीं मिलता था भाई। 2016 में ना कैंडिडेट नहीं मिलता था जो पास कर जाए। पासिंग मार्क्स कितना होता है? 50 मार्क्स होता है पासिंग। ये 50 मार्क्स को पार करे ना, ऐसा कैंडिडेट नहीं मिलता था। इसके लिए क्वेश्चन का जो लेवल था ना बहुत आसान था। फ्लेम प्रूफ इंटेंसिकली है, एपरेटस है कि नहीं है, कि फ्लेम प्रूफ है, हाँ, इस टाइप का क्वेश्चन था कि जब बताओ कैप लैम्प क्या है, है, उसके बाद बताओ तुम्हारा रिलीविंग होल का दूरी क्या होता है, तो इस टाइप का बेसिक क्वेश्चन पूछता था। सत्रह में क्या हुआ, धीरे धीरे कंपटीशन बढ़ा। सोलह में जब लड़का लोग देखा कि वैकेंसी नहीं फुलफिल हो रहा है तो धीरे धीरे माइनिंग में एडमिशन लेना शुरू किया और माइनिंग में जो लड़के कर रहे थे पहले से, धीरे धीरे कंपटीशन बढ़ता गया। सत्रह से कंपटीशन बढ़ा थोड़ा सा, अठारह में थोड़ा सा और बढ़ा, उन्नीस में थोड़ा सा और बढ़ा, बीस आते आते, और जो कि उन्नीस और बीस का टाइम था कोविड का, कोविड में बहुत सारे लड़के पास हुए थे। और 2021-22 में, 22 में जो एग्जाम हुआ था ECL में, उसमें साढ़े सात हज़ार बच्चा बैठा था, साढ़े सात हज़ार बैठा। 2023 में जो एग्जाम हुआ है ना, इसमें दस हज़ार के आसपास बैठ रहा है। सेलेक्टेड मतलब जो फर्जी वाला कैंडिडेट नहीं, रियल कैंडिडेट बैठ रहा भाई। ऐसे तो डाटा पंद्रह हज़ार के आसपास है। आप बताइए, इस दस हज़ार में अगर आपको बोला जाएगा कि बताओ दो सौ बच्चा चुन के दो तो हमको, आप कैसे चुनोगे? फ्लेम प्रूफ इंटेंसिकली है कि नहीं, ये सब पूछ के, ये सब पूछोगे तो नहीं चुन पाओगे, क्योंकि सबका नब्बे नंबर से ऊपर आएगा, सबका पंचानवे नंबर से ऊपर आएगा, छियानवे संतानवे आएगा। WCL का क्वेश्चन पेपर देखे थे ना, आसान था ना, उसमें सौ नंबर वाला चुनाया है, नाइन्टी नाइन नंबर वाला चुना है, नाइन्टी एट नंबर वाला तक जाते जाते खत्म हो गया है, नाइन्टी एट नंबर। तो इसीलिए ऑनलाइन एग्जामिनेशन का टेंडर दिया जाता है। हालांकि अलग बात है, उसमें बहुत सारे गड़बड़ी भी है, खैर उस पर बारे में बात नहीं कर रहे हैं। और क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो अब टीसीएस सेट कर रहा है भाई, पुराना पैटर्न को उठा के देख ले रहा है, कुछ वही पैटर्न को फॉलो कर रहा है, कुछ हूबहू वही क्वेश्चन मिल जाएंगे बीस तीस परसेंट, और बाकी जो है वो अलग टाइप का रहेगा। तो कंपटीशन हर साल बढ़ रहा है, हर साल तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार बच्चे निकल रहे हैं, तो भाई कंपटीशन तो बढ़ेगा ना। चलिए, इसीलिए बस यही कह रहे थे हम बार बार की कॉन्सेप्चुअल चीज़ को पढ़ो और इधर उधर अफवाह पे ध्यान मत दो। बहुत बहुत सारा व्हाट्सएप ग्रुप है भाई, जिसका शुभचिंतक होगा उसका हीटर भी होगा, तो सब चीज़ पे इग्नोर करिए। या तो आप किसी के पास क्लास मत कीजिए, या तो जिसके पास भी कर रहे हो उससे स्टिक रहिए, मतलब चिपके हुए रहिए, है ना। क्योंकि आज का जो दौर है ना भाई, पैटर्न चेंज हो रहा है, तो जो भी आप पैटर्न चेंज करेंगे, पहले जो पढ़ने का पढ़ने पढ़ाने का पद्धति था, mines act, mines rule, C M R, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते थे, उससे ज़्यादा बाहर का क्वेश्चन नहीं आता था। अभी क्या है, सबसे कम क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो इसीलिए पैटर्न को थोड़ा सा आपको चेंज करना पड़ेगा। पढ़ना सब कुछ पढ़ेगा लेकिन डीप में पढ़ेगा, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहेगा तो आप आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए, आज हम लोग बात करने वाले हैं Surface Mining के बारे में। देखो, जैसे एक और चीज़ समझ लो, मान के चलिए आप 2022 का जनवरी महीना से तैयारी शुरू की, ठीक है, 2022 का जनवरी महीना से शुरू किए ना, तो जुलाई सितंबर आते आते आप डीजे देशमुख खत्म कर पाएंगे। इसके बाद फिर और कोई किताब उठाएंगे। अभी जो कंपटीशन का दौर है ना, एक किताब से नहीं होगा। आप अगर एक किताब पढ़ लेते हैं और पूरा अच्छे से चार्ट लेते हैं, आप सोचते हैं हो जाएगा, नहीं होगा भाई, नहीं होगा, लिख लो, नहीं होगा। आपको ना दो तीन किताब को लेके चलना पड़ेगा। दो तीन किताब को क्यों लेके चलना पड़ेगा? क्योंकि बहुत सारे टॉपिक है जो कुछ किताब में दिया है, बहुत सारा टॉपिक है जो कुछ अलग किताब में दिया है, तो आपको उन सभी किताबों को देखना पड़ेगा, अलग अलग टॉपिक को अलग अलग किताब से देखना पड़ेगा, और उससे क्या होगा, आपका डीप डीप नॉलेज होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। उसके बाद कोई क्वेश्चन पूछेगा तो आप फाड़ देंगे एग्जाम पेपर में। तो इसीलिए हम लोग डीजे देशमुख बेसिक लेवल का पढ़ चुके हैं, हम कोई नया बैच स्टार्ट नहीं कर रहे हैं। हालांकि करेंगे तो अभी तहलका मच जाएगा, लेकिन हम नहीं कर रहे हैं कोई भी नया बैच। यही बैच है, हम आप लोग का साथ अगर पकड़े हैं तो जब तक आपका वैकेंसी क्लियर नहीं होगा हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। डीजे देशमुख आपका क्लियर हो गया, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, अब हम एडवांस लेवल पे चलेंगे। तो आज से हम लोग थोड़ा सा और एडवांस लेवल पे चलेंगे। आज से हम लोग अभी फिलहाल का जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं वो है Surface Mining by Samir Kumar Das, ठीक है। तो चैप्टर का नाम है Surface Mining by S K Das, ठीक है। समीर कुमार दास साहब का जो किताब है उसमें बहुत डीप में नॉलेज दिया हुआ है ओपन कास्ट का। तो पहले हम लोग इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग और भी धीरे धीरे चैप्टर पे आते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें, सब रेडी हैं? एक बार येस नो कर दीजिएगा। MCL का कटऑफ हम बता देंगे, जब तक तो टेलीग्राम में 1500-1600 वोटिंग नहीं होता तब तक समझ में नहीं आता है कि एग्जैक्ट क्या है, ठीक है। तो 1500-1600 वोटिंग होने दो, हो सकता है दोपहर तक हो जाए, तो उसको टेलीग्राम को खोल के देख लीजिएगा, उससे पता चल जाएगा। चलिए, अमित कुमार कह रहे हैं कि स्क्रीन वॉइस प्रॉब्लम तो नहीं होना चाहिए यार, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। मेरा वॉइस सब सबको सही से आ रहा है? मेरा आवाज़ सबको सही से आ रहा है? ठीक है, स्क्रीन भी सबको सही से दिखाई दे रहा है? आकाश भैया कह रहे नहीं आ रहा है। आकाश थोड़ा सा नेट वाला एरिया में स्विच कर जाओ, नेटवर्क वाला एरिया में स्विच कर जाओ, ठीक है। चलिए चलिए अब हम लोग आते हैं डायरेक्ट टॉपिक पे। देखो, समीर कुमार दास जी जो किताब लिखे हैं, पहले इनके बारे में आपको अगर नहीं पता है तो बता दें कि इनके पास इतना सारा उपाधि है कि हम लिखेंगे तो बोर्ड फुल हो जाएगा, है ना। तो फिलहाल हम डायरेक्ट आगे आते हैं। देखो, ओपन कास्ट माइनिंग मेथड के बारे में बेसिक आइडिया तो आपको I think होगा, ठीक है। बेसिक आइडिया आपको होगा, बेंच क्या होता है, है ना। चलो हल्का आइडिया दे ही देते हैं। बेसिक आइडिया, बेंच क्या होता है, स्लोप क्या होता है, अल्टीमेट पिट स्लोप क्या होता है, ये सब आइडिया आपको होगा। ओके, देखो भाई साहब, इसको बोलते हैं फेस। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं फेस। और फेस को ही बोला बोला जाता है हाई वाल। इसी को क्या कहा जाता है? इसी को हाई वाल कहा जाता है। तो फेस बोलो या हाई वाल बोलो, बात आपका बराबर है, ठीक है। चलिए, फेस बोलो या हाई वाल बोलो, बात आपका एक ही चीज, ओके। ये आपको पता होगा, इसको हम लोग क्रेस्ट बोलते हैं, इसको हम लोग टो बोलते हैं, ठीक है। ये सब बेसिक चीज़ आपको पता होगा आई थिंक, है ना। इसके बाद इसको बोलते हैं बेंच का चौड़ाई, इसको बोलते हैं बेंच का विड्थ, ठीक है। इसके बाद आपका ये सब बेसिक चीज़ है। बर्म का हाइट, साइड में हम लोग क्या करते हैं, बर्म बना देते हैं, इसको बर्म बोलते हैं, ठीक है। बर्म का हाइट कितना होता है, तो टायर के डायमीटर के बराबर होता है, टायर डाया के बराबर होता है, है ना। चलिए, तो अब क्या है, अब दो चार और चीज़ों को समझते हैं, ठीक है, दो चार और चीज़ों को समझने का कोशिश करते हैं। ये जो एंगल है ना, सही से बन नहीं रहा है, ये जो एंगल है, इस एंगल को हम लोग बोलते हैं स्लोप एंगल। इसको क्या कहते हैं, स्लोप एंगल कहते हैं, ठीक है। बेंच का स्लोप एंगल के बारे में हम लोग कानून पढ़े हैं कि 45 डिग्री होता है, लेकिन 45 डिग्री तो मैनुअल में दिया हुआ है, मैकेनाइज्ड में कितना होगा और बाकी में कितना होगा, तो जनरली हम लोग 45 ही लेके चलते हैं, ठीक है। लेकिन इसको लेके कुछ कुछ और भी नियम कानून है जो हम आपको समझाना चाहेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको स्किप करते हैं, आगे आते हैं। अभी फिर से हम बेंच बना रहे हैं। जो लास्ट वाला छोर, ठीक है, जो लास्ट वाला छोर जहाँ पे मस आपका जो लास्ट छोर है, मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि इतना ही डीप माइंस गया है, इतना ही डीप माइंस गया है, इस इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं अल्टीमेट पिट, अल्टीमेट पिट, इसको अल्टीमेट पिट कहते हैं, ठीक है। जहां तक लास्ट माइंस गया हुआ है उसको हम लोग अल्टीमेट पिट कहते हैं। अल्टीमेट पिट से जब आप एक एंगल मिलाते हैं, यानी इसको अगर हम हॉरिजॉन्टल से ज्वाइन करें और इस सभी स्लोप का बेंच को मानते हुए ऐसे करके एक एंगल बनाए, तो इसको हम लोग बोलते हैं ultimate pit angle, ultimate pit angle. इसको कहीं कहीं पे अल्टीमेट स्लोप एंगल भी कहते हैं, अल्टीमेट स्लोप एंगल भी कहते हैं। क्वेश्चन क्या है सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा और इसका आंसर दीजिएगा। मेरा क्वेश्चन ये है कि आप एक बात बताओ, बेंच स्लोप एंगल बड़ा होगा, इसको हम ए मान लेते हैं, या फिर अल्टीमेट स्लोप एंगल बड़ा होगा, बताइएगा। अगर हम बोलेंगे कि ये बड़ा होगा या ये बड़ा होगा, तो चुनिएगा दोनों में से क्या होगा, बताइएगा इसका आंसर। ए अभी हम लिख दिए हैं आपके नाम के सामने ताकि आपको सुविधा हो।
बेंच स्लोप एंगल बता रहे हैं, ये बता रहे हैं, ये बता रहे हैं, ये बता रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल सही। बेंच का जो स्लोप एंगल होगा वो ज़्यादा होगा as compare to ultimate slope angle. Ultimate slope angle हमेशा कम होता है और बेंच स्लोप एंगल हमेशा ज़्यादा होता है, ठीक है। चलिए अभी देखो कुछ और भी चीज़ हम समझते हैं। मान के चलिए कि एक जगह पे हम गए और जाने के बाद सबसे पहले हम क्या किए, सबसे पहले आप पता किए कि भाई मिनरल है वहाँ पे, मिनरल रिजर्व है। तो जो मिनरल रिजर्व होता है वो तीन टाइप का होता है। जो मिनरल रिजर्व होता है उसका बेसिकली तीन कैटेगरी होता है। कोई नाम बता सकते हो तो बताइएगा ना। डीजे देशमुख में भी हम पढ़ाए थे, नहीं बता सकते हैं कोई बात नहीं, हम ही बताते रहे। चलिए एक बार बताइएगा। तीन टाइप का होता है, दो वो आई से शुरू होता है, एक वो पी से शुरू होता है। अभी से ज़्यादा क्या हिंट दे आप, चलिए बताइएगा। अगर कोई बता सकते, एक आधो का नाम बता सकते हो तो बताइएगा, कोई बात नहीं। चलिए आइसोमेट्रिक का क्या बता रहे हो भाई, चलो अब समझते हैं। देखो मिनरल रिजर्व को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला होता है इंफ्रेड, ठीक है, इंफ्रेड रिजर्व, इंफ्रेड रिजर्व। दूसरा होता है इंडिकेटेड रिजर्व, इंडिकेटेड रिजर्व, और तीसरा होता है प्रूव्ड रिजर्व, प्रूव्ड रिजर्व। आप डीजे देशमुख में भी पढ़ेंगे तो यही मिलेगा, एस के दास में भी यही मिलेगा, क्योंकि होता ही यही तीन कैटेगरी, ठीक है। अब एक एक को हम समझते हैं कि इंफ्रेड रिजर्व क्या होता है, इंडिकेटेड रिजर्व क्या होता है और प्रूव्ड रिजर्व क्या होता है, इसको समझते हैं, ठीक है। मान के चलिए एक जगह है जहां पे बहुत ज्यादा बारिश होता है, ठीक है, बहुत ज्यादा बारिश होता है, वर्षा होता है, ठीक। उसके बाद वो पहाड़ी इलाका है, पहाड़ी इलाका है, ठीक है। तो हम लोग एक अनुमान लगाते हैं कि हाँ वह वहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होता है, पहाड़ी इलाका है, इसका मतलब है कि वहाँ पे ठंडा ज़्यादा पड़ता होगा, ठीक है। वहाँ का क्या होगा, वहाँ का प्रेशर कम होगा, प्रेशर क्या होगा, कम होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि धरती के जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं, ये आपका धरती है, ये क्या है, आपका सरफेस है। सरफेस के जितने से नीचे जाते हैं, या यूँ कहें कि जितना हम लोग mean sea level, mean sea level, mean sea level से जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं वैसे वैसे हमारा प्रेशर क्या होता है, बढ़ता है। और जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं अपना हर 12 किलोमीटर एरिया पे वन एच जी एक मरकरी का जो प्रेशर है वो घटता है, ठीक है। डीजे देशमुख में से पढ़ाए थे हम डिटेल में, याद कीजिएगा। तो हर बारह आपका बारह मीटर, सॉरी बारह मीटर, बारह किलोमीटर, बारह किलोमीटर, तो एरिया जाइएगा तो एक मरकरी बढ़ेगा। तो कुल मिलाकर के mean sea level, mean sea level से जैसे जैसे आप ऊपर जाते हैं आपका टेम्प जो प्रेशर है वो घटता जाता है। इसीलिए एयरपोर्ट में जब मतलब फ्लाइट में जब आप बैठते हैं तो उसमें अनाउंस किया जाता है कि हवा का दबाव कम होने पे ऑक्सीजन मास्क नीचे गिरेगा, पहले खुद घुसेड़िए फिर बाजू वाला घुसेड़िए, ठीक है। तो ऐसा अनाउंसमेंट इसलिए किया जाता है क्योंकि प्रेशर धीरे धीरे जब ऊपर जाते हैं तो घटता है, ओके। तो आप ये सब चीज़ को देख के क्या अनुमान लगाते हैं, कोई पहाड़ी इलाका बोलता है तो पूछते हैं कितना मीटर ऊंचाई पे है, तो बोलता है 2334 मीटर का ऊंचाई पे है। तो इसको देख के आपको समझ में आता है अच्छा बहुत ज़्यादा हाइट हो गया, इसका मतलब है कि वहाँ पे प्रेशर कम होगा, सांस लेने में बड़ा दिक्कत होगा, ठीक है। अब पहाड़ी इलाका में तो वहाँ बादल भी हो सकता है, जब बादल होगा तो वर्षा होगा, तो छाता ले लेते हैं भाई, बरसाती ले लेते हैं। बरसात होगा और हवा भी ज़्यादा चल रहा है, इसका मतलब है कि वहाँ पे ठंडा पड़ सकता है, तो हम थोड़ा ठंडा वाला कपड़ा ले लेते हैं भाई। तो ये सब देख के हम अंदाज़ा लगाते हैं। इसी तरह से जो जूलॉजिस्ट लोग होता है वो वहाँ का वातावरण को देख के अंदाज़ा लगाता है कि यहाँ पे कौन कौन सा टाइप का मिनरल पाया जाता होगा, ठीक है। उसके आसपास का जो स्टाटा है उसको देख के बेसिकली अगर अंदाज़ा लगा रहा है कोई जूलॉजिस्ट कि हाँ भाई यहाँ पे ये हो सकता है, ये हो सकता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे इंफ्रारेड रिजल्ट, इंफ्रेड रिजल्ट, ठीक है। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इंफ्रेड रिजल्ट, मतलब एक अंदाजा है, एक अनुमान है, ये कोई रिसर्च नहीं किया हुआ है, ये एक अनुमान है, ठीक है। चलिए, तो इंफ्रेड रिजर्व में हमने क्या बताया, इंफ्रेड रिजर्व में हम बोले ये एक अनुमान है, वहाँ का जियोलॉजिकल कंडीशन, वहाँ का जियोलॉजिकल कंडीशन, आसपास का स्टाटा, उसमें कौन कौन सा टाइप का स्टाटा पाया जा रहा है, कौन सा टाइप का रॉक पाया जा रहा है, उसका फिजियोमैकेनिकल प्रॉपर्टी क्या है, उन सबको देख के एक अंदाजा लगाया जाता है कि यहाँ पे कोयला होगा। जैसे हम एग्जाम्पल देते हैं, ठीक है, जैसे हम एग्जाम्पल देते हैं, आप जानते हैं कि जो कोल है वो आपका सेल चट्टान के साथ पाया जाता है और सैंडस्टोन चट्टान के साथ ज़्यादातर मिलता है। हालांकि कुछ केस में फायर क्ले के साथ भी मिलता है ज़्यादातर अमाउंट में, लेकिन ये भारत में थोड़ा कम है, ये दोनों भारत में ज़्यादा है, ठीक है। तो आप देखते हैं कि सेल चट्टान के साथ और सैंडस्टोन चट्टान के साथ कोयला थोड़ा ज़्यादा मिलता है। तो अब क्या करेगा जूलॉजिस्ट लोग, सर्वे करेगा, सर्वे करने के बाद देखेगा यहाँ सेल चट्टान है, सैंडस्टोन चट्टान है, इसका मतलब है कि यहाँ कोयला पाया जा सकता है। आसपास में नदी है, इसका मतलब है कि यहाँ कोयला पाया जा सकता है। नदी काफ़ी पुराना है, काफ़ी टाइम पहले नदी बना था, यानी कि ड्रिफ्ट थ्योरी से यहाँ पे कोयला बन सकता है। तो ऐसे कर करके अनुमान लगाता है। ऐसे अनुमान को आप क्या बोलते हैं, इंफ्रेड रिजर्व कहते हैं। ऐसे अनुमान को क्या कहते हैं, ऐसे अनुमान को कहते हैं इंफ्रेड रिजर्व। अब अनुमान भी जो करता है उसका एक बेसिस होता है, इंफ्रेड रिजर्व में भी एक बेसिस होता है। इंफ्रेड रिजर्व। इसमें भी एक बेसिस होता है भाई, ऐसे नहीं कि आंख बंद करके बोल देगा। एक किलोमीटर के दायरा में वो सर्वे कर चुका होगा, एक किलोमीटर के दायरा में सर्वे कर चुका होगा और दो किलोमीटर से ज़्यादा नहीं, मतलब एक से दो किलोमीटर के दायरे में वो कभी ना कभी सर्वे पहले किया होगा। तो उसी सर्वे का जो रिजल्ट है जिसमें देखेगा कौन सा टाइप का चट्टान पाया जाता है, वहाँ का जूलॉजी क्या है, वाटर पोरोसिटी प्रॉपर्टी क्या है ज़मीन का, तो ये सब देख के वो इन, मतलब एक रिजर्व पता करता है, उसको कहते हैं इंफ्रेड रिजर्व। ठीक है, ठीक है, चलिए इसके बाद आता है इंडिकेटेड रिजर्व। इसके बाद क्या आता है, इंडिकेटेड रिजर्व। इंडिकेटेड रिजर्व में क्या करता है, जो आउटक्रॉप्स होते हैं, आउटक्रॉप्स होता है एक, एक होता है इनक्रॉप। आउटक्रॉप इनक्रॉप क्या होता है भाई, देखिए मान के चलिए आपका सरफेस है, सरफेस फाड़ के अगर कोई कोयला बाहर आ गया ना और हमको आंख से दिखाई दे रहा है, हमको दिखाई दे रहा है, इस पे धूल वूल कुछ नहीं जमा है, हमको साफ साफ दिखाई दे रहा है, चलते चलते देख रहे जमीन में, बोल रहे अरे देखो कोयला निकला हुआ है, अरे देखो जमीन में कोयला दिख रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे आउटक्रॉप। और इनक्रॉप क्या होता है, ऐसे ही आउटक्रॉप निकला था, निकल निकलने के कुछ समय के बाद उसमें धीरे धीरे मिट्टी का परत जमता गया जमता गया, अब हमको वो दिखाई नहीं दे रहा है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, इनक्रॉप। मान के चलिए हम फावड़ा लेके खोद रहे हैं, खोदते खोदते हमको दिखा अरे कोयला, तो उसको क्या बोलेंगे, इनक्रॉप बोलेंगे। ठीक है, तो इंडिकेटेड रिजर्व में हम आउटक्रॉप और इनक्रॉप पे नजर डालते हैं। आउटक्रॉप और इनक्रॉप देखने के बाद हम पता लगाते हैं कि हाँ भाई यहाँ पे कितना हो सकता है। ठीक है, चलिए अब आते हैं एक प्रूव्ड रिजर्व, एक आते हैं प्रूव्ड रिजर्व, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। प्रूव्ड रिजर्व क्या होता है, मतलब कि 200 मीटर के दायरे में, एक किलोमीटर दो किलोमीटर नहीं भाई, 200 मीटर, 200 मीटर के अंदर, इससे ज्यादा नहीं होगा, इससे कम हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं होगा। 200 मीटर के अंदर में हम क्या करेंगे, हम बोर होल करेंगे। बोर होल करेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसका कोर का कलेक्ट करेंगे। कोर कलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको सैम्पलिंग करेंगे। मतलब सैम्पलिंग करने के बाद क्या करेंगे, इसका हम एनालिसिस करेंगे। एनालिसिस करने के बाद हम बताएंगे कि हाँ यहाँ पे कोयला जो है, इसका जो स्टॉक है या रिजर्व है, ये यहाँ पे 200 मिलियन टन या 100 मिलियन टन है। तो ये क्या है, ये प्रूव्ड रिजर्व है। यानी जियोलॉजिस्ट आया, 200 मीटर के दायरे में बोर होल किया, बोर होल करने के बाद फिर वहां से मटेरियल मतलब कोर उठाया और कलेक्ट करके बताया, मतलब पूरा पूरी एग्जैक्ट एग्जैक्ट बताया कि हाँ भाई यहाँ पे इतना प्रूव्ड है, कोयला इतना है। जैसे कुछ दिन पहले आप न्यूज़ में सुने होंगे कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये कहा है कि भा, भारत में जो बिहार है, बिहार का जमुई जमुई डिस्ट्रिक्ट में गोल्ड का बहुत बड़ा रिजर्व पाया गया है। अभी तक प्रमाणित नहीं हो पाया कि कितना पाया। तो सोच लिए कि दो साल से जूलॉजिस्ट खोज ही रहा है कि कितना कोयला, कितना सोना, और अभी तक पता नहीं चल पा रहा है कितना सोना है। मतलब समझ सकते हैं कितना सोना है, है ना। दो साल बीत गया, अभी तक पता नहीं कर पा रहा है कि एग्जैक्ट कितना रिजर्व है, ठीक है। तो इतना ज़्यादा सोना बिहार का जमुई डिस्ट्रिक्ट में जमीन के नीचे है, ठीक है। चलिए ओके, स्क्रीन गायब हो गया है एस एस आर, तो आपका नेट का दिक्कत है भाई, थोड़ा सा नेटवर्क एरिया में स्विच किया करो। तो तीन टाइप का रिजर्व होता है, ठीक है। तो पहले तो हम पता किए, सबसे पहले मेरा क्या किया हमने पता किया कि रिजर्व कहाँ है, कितना है, रिजर्व कहाँ है, इसके बाद कितना है, ये हमने पता किया। पता करने के बाद फिर हम उस जगह पे माइनिंग करेंगे। तो माइनिंग जब करेंगे तो ओपन कास्ट में सबसे पहले हम क्या करेंगे, ओपन कास्ट में सबसे पहले हम बॉक्स कट करेंगे। बॉक्स कट दो टाइप का होता है, एक होता है internal box cut, internal box cut, एक होता है external box cut, external box cut. और इसको अगर हम एरिया के हिसाब से डिवाइड करके कहाँ हम बॉक्स कट कर रहे हैं तो इस हिसाब से ये तीन कैटेगरी का होता है, ठीक है। सबसे पहला होता है सेंट्रल, एक होता है आपका, आपका बाउंड्री, बाउंड्री, ठीक है, है ना, नहीं नहीं दो ही टाइप का होता है, सॉरी, एक होता है सेंट्रल, एक होता है बाउंड्री। ओके, ये सेंट्रल और बाउंड्री क्या है, कुछ नहीं, बस लोकेशन बताता है कि आप कहाँ पे बॉक्स कट लगा रहे हैं। अब इसको समझिएगा थोड़ा डिटेल में। मान के चलिए कि मिनरल बहुत ज़्यादा है, मिनरल जो है यानी मान के चलिए कोल है, कोल बहुत बड़ा एरिया में फैला हुआ है, और हम जो ज़मीन लिए हैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक ज़मीन लिए हैं, और जो मिनरल है हमारा वो यहाँ से लेकर के यहाँ तक है। ये जो हम गुलाबी गुलाबी चीज़ दिए हैं ये आपका मान के चलिए मिनरल है। तो इस जगह पे हम क्या करेंगे, चूंकि मिनरल मेरा बीच में है इसीलिए हम यहाँ पे सेंट्रल कट लगाएंगे, ठीक है। या अगर मिनरल बहुत ज़्यादा पोर्शन में रहता है ना, पूरा एरिया में फैला हुआ रहता है, तो उस कंडीशन में हम बीच में लगाते हैं बॉक्स कट, बीच में हम बॉक्स कट लगाते हैं ताकि हम इधर भी धीरे धीरे बढ़ाएंगे तो अपना कोयला खोदते रहेंगे, इधर भी धीरे धीरे बढ़ाएंगे तो कोयला खोदते रहेंगे, ठीक है। तो कोयला को हम धीरे धीरे ऐसे करते हुए अप्रोच करते हैं। बॉक्स कट क्या होता है भाई, इसको भी समझो। बॉक्स कट कुछ नहीं है, मान के चलिए ये आपका सरफेस है, ये मान के चलिए सरफेस है, देखो पेड़, ये देखो पेड़, ये देखो पेड़, ये देखो पेड़, ठीक है। आप जैसे तालाब खोदते हैं ना, ऐसे ही यहाँ पे आप क्या करेंगे, ऐसे कट लगाएंगे, इधर से भी ऐसे कट लगाएंगे। कट लगाने के बाद दोनों को ऐसे ज्वाइन कर देंगे, तो ये हिस्सा आपका क्या होगा, ये हिस्सा आपका कट चुका होगा। इसके बाद क्या करेंगे, इसके नीचे फिर यहाँ से कट लगाएंगे, ये यहाँ से कट लगाएंगे और इसको ऐसे करके काट लेंगे। ऊपर वाला को हम बोलेंगे external box cut, external box cut, नीचे वाला को बोलेंगे internal box cut, internal box cut, ठीक है, internal box cut, external box cut. इसके बाद रिक्लेमेशन वाला टॉपिक इसमें है थोड़ा बहुत, तो रिक्लेमेशन वाला हम पहले ही पढ़ा दिए आपको, तो उसको देखिएगा। रिक्लेमेशन वाला बहुत सारे चीज़ जिसमें इस मिट्टी को अगर हम हटाते हैं तो इस मिट्टी को कहाँ रखेंगे, क्या क्या लेबल होता है, कैसे कैसे हम एक के ऊपर एक के ऊपर बिछा के रखते हैं, ठीक है, तो वो सब हम ऑलरेडी बताए हैं, तो उसको आप देख लीजिएगा। चलिए फिलहाल और थोड़ा सा डीप में हम लोग घुसते हैं और थोड़ा सा और ज़्यादा डिटेल में समझने का कोशिश करते हैं, ठीक है। अगर आपसे कभी पूछ दिया जाए कि बताओ एक क्वेश्चन है आपसे, देखते हैं आपका कितना कौन डिटेल में पढ़े हुए हैं आप। चलिए क्वेश्चन है जनरल ओपन कास्ट, अरे यार, जनरल ओपन कास्ट माइनिंग जो आप करते हैं, ठीक है, उसका डेप्थ कितना होता है, कितना होता है? क्वेश्चन का आंसर भी हम आपको ऑप्शन दे दे रहे हैं। पहला ऑप्शन है 100 मीटर, दूसरा ऑप्शन है 200 मीटर, तीसरा ऑप्शन है 360 मीटर, 320 मीटर, सॉरी 320 मीटर, और चौथा ऑप्शन है 500 मीटर। बताइएगा इसका आंसर क्या होना चाहिए आपके हिसाब से। जनरल ओपन कास्ट माइनिंग जो करते हैं आप, है ना, उसमें डेप्थ कितना होता है? चलिए हम जनरल शब्द का इस्तेमाल क्यों किए? हम जनरल शब्द का इस्तेमाल इसलिए किए हैं क्योंकि बहुत सारा ऐसा मेथड है जिसमें आप ज़्यादा डेप्थ तक जा सकते हैं, जैसे ऑगर माइनिंग, हाईवाल माइनिंग, है ना। बी कह रहे हैं भाई, बी क्या है देखा जाए। ओके देखिए, ओके इसमें इसका आंसर है 320 मीटर, ठीक है। According to surface mining technology इसका आंसर है 320 मीटर। चलिए इस पॉइंट को लिख लिया जाए, इस पॉइंट को लिख लिया जाए। आप इसको ऐसे लिखिएगा, generally, generally open cast mining, generally open cast mining is limited to, is limited to a depth of, a depth up to 320 metre, ठीक है। चलिए ये हो गया। और एक पॉइंट जो हम बताएँ तो उसको भी लिखवा ही देते हैं, ठीक है। एक और पॉइंट हम बता दिए थे उसको भी लिख लेते हैं। Generally the individual, the individual bench slope angle is steeper, is steeper than overall slope angle, ठीक है। चलो ये लिख लो भाई, यहाँ तक क्लियर हो गया सबका। पहले ये लिख लो, दो पॉइंट हमने लिखा है। पहले बोले कि जो ओपन कास्ट माइनिंग होता है जनरली उसका हम लोग 320 मीटर तक लिमिटेड रखते हैं, उससे ज़्यादा डेप्थ नहीं करते हैं। अगर कुछ अलग मेथड अडॉप्ट कर रहे हैं तो हम कर सकते हैं। दूसरा हमने बताया, दूसरा हमने बताया कि जो इंडिविजुअल बेंच स्लोप एंगल होता है ना, ये ज़्यादा होता है as compare to overall slope angle. Overall slope angle को हम क्या कह सकते हैं, इसको हम अल्टीमेट पिट एंगल भी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ ओवरऑल स्लोप एंगल नहीं, अल्टीमेट पिट एंगल भी अलग हो जाएगा, तो इसको भी लिख ही लो, अल्टीमेट पिट एंगल से भी ज़्यादा होता है, ठीक है। अल्टीमेट पिट एंगल दोनों से ज़्यादा होता है, ओवरऑल स्लोप एंगल से भी और अल्टीमेट पिट एंगल से भी, ठीक है। चलिए ओके, चलिए अब आते हैं थोड़ा सा आगे, ठीक है, अब आते हैं थोड़ा सा आगे, स्ट्रिपिंग रेशियो। स्ट्रिपिंग रेशियो, तो दो टाइप का स्ट्रिपिंग रेशियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किताबों में भी दो ही दिया हुआ है। सबसे पहले तो एक होता है B E S R, break even stripping ratio, और एक आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है overall stripping ratio, overall stripping ratio, ठीक है। चलिए बी ई एस आर क्या होता है और ओवरऑल स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होता है, इसको भी हम लोग थोड़ा समझ, समझने का कोशिश करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो ये समझते हैं कि स्ट्रिपिंग रेशियो होता क्या है, स्ट्रिपिंग रेशियो होता क्या है इसको समझते हैं, ठीक है। तो स्ट्रिपिंग रेशियो कहता है कि आप कितना ओवरबर्डन निकालें, ओबी का वॉल्यूम, इसको ऐसे लिखते हैं volume of OB, volume of overburden कितना आप निकालें, है ना। तो अभी सी बात है ओवरबर्डन की बात कर रहे हैं तो मीटर क्यूब में इसका यूनिट होगा, ठीक है। इसके बाद नीचे लिखेंगे मिनरल कितना निकाले, है ना, मिनरल जितना निकाले, मिनरल जितना निकाले, ठीक है। इसको हम लोग टन में मानते हैं, इसको हम लोग टन में मानते हैं, टन में मतलब वजन की मैं बात कर रहा हूँ। इसी को कहते हैं स्ट्रिपिंग रेशियो। इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं स्ट्रिपिंग रेशियो। स्ट्रिपिंग रेशियो में दो टाइप का जो इंपॉर्टेंट स्ट्रिपिंग रेशियो है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला है break even stripping ratio, B E S R. Break even stripping ratio क्या होता है, मान के चलिए कि आप ओपन कास्ट माइंस बना रहे हैं, चला रहे हैं, तो उस कंडीशन में नीचे जाते जाते एक ऐसा टाइम आ गया जब आपको नो प्रॉफिट नो लॉस हो रहा हो, यानी कि ना फायदा हो रहा हो ना घाटा हो रहा हो, तभी उस कंडीशन में उस स्ट्रिपिंग रेशियो को आप क्या बोलेंगे, ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो। इसका मतलब ये हुआ कि आप मान के चलिए 10 करोड़ रुपया कमा रहे हैं महीना, ठीक, और ये 10 करोड़ रुपया आप जब डीजल चला रहे हैं इक्विपमेंट में उसमें खर्चा हो जा रहा है, मेंटेनेंस कर रहे हैं इक्विपमेंट में उसमें खर्चा हो जा रहा है, वर्कशॉप बनाए हैं आप उसमें खर्चा हो जा रहा है, वर्कर रखे हैं आप उसका सैलरी में खर्चा हो जा रहा है, टैक्स दे रहे हैं आप, सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ टैक्स दे रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट को कुछ टैक्स दे रहे हैं, उसमें खर्चा हो जा रहा है, ठीक है। तो ये सब जोड़ जाड़ के उसके बाद आपने लोन लिया हुआ है बैंक से, लोन का किस्त भर रहे हैं तो उसमें खर्चा हो जा रहा है। तो ये सब जगह से जब आपका पैसा लुटा जा रहा है और आपका हाथ में क्या बच रहा है, जीरो रुपया बच रहा है, तब हम समझेंगे कि ये क्या है, ये जो रेशियो है जिस उस टाइम जो हम कोयला निकाल रहे हैं और ओवरबर्डन निकाल रहे हैं उसका जो स्ट्रिपिंग रेशियो है उसी स्ट्रिपिंग रेशियो को हम लोग ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो कहेंगे, ठीक है। ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो उसी रेशियो को हम कहेंगे। तो आपसे ये सवाल नहीं करेगा, आपसे सवाल ये करेगा कि ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो कैसे निकालते हैं, ठीक है, इसको कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहले इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है, इसका फॉर्मूला होता है स्ट्रिपिंग cost per metre cube of OB, है ना, डिवाइडेड बाय, ये ऑब्वियसली बात है ओपन कास्ट का है तो ओपन कास्ट का ही रहेगा ऊपर में, ठीक है। Mineral cost, mineral cost per ton, mineral cost per ton minus open cast mining and reclamation cost, reclamation cost. अभी ये है आपका फॉर्मूला, ठीक है। अभी क्या कर सकता है, इसको न्यूमेरिकल में कन्वर्ट कर सकता है, इसको न्यूमेरिकल में कन्वर्ट कर सकता है। कैसे कर सकता है, आपको बोल देगा कि हम एक जगह से ओवरबर्डन का निकासी कर रहे हैं जिसमें आप एक मीटर क्यूब में, एक मीटर क्यूब को निकालने में एक हज़ार सात सौ चौदह रुपया आपका खर्चा हो रहा है, ठीक है। एक हज़ार सात सौ चौदह रुपया पर मीटर क्यूब निकालने में आपका खर्चा हो रहा है पैसा, ठीक है। मिनरल जो हम निकाल रहे हैं, मिनरल है ना, मिनरल जो हम बेच रहे हैं, ठीक है, मिनरल जो हम सेल कर रहे हैं, उससे हमको जो पैसा मिल रहा है वो मिल रहा है मान के चलिए सत्ताईस सौ रुपया पर टन, ठीक, सत्ताईस सौ रुपया पर टन मिल रहा है। और पूरा का पूरा जो माइनिंग का मेरा खर्चा है सब मिला जुला के माइनिंग का जो खर्चा आ रहा है, है ना, तो मान के चलिए वो आपका आ रहा है माइनिंग का एक हज़ार रुपया, ठीक है। तो अब आपको बताना है ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होगा, तो बस आपको यहाँ पे पुट कर देना है, यहाँ पे आपको पुट कर देना है, ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो मिल जाएगा। तो आप गौर से देखिए इसमें क्या-क्या चीज़ मैंडेटरी होता है या क्या-क्या चीज़ आपको देखना पड़ता है जब आप ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो देख रहे होते हैं तो, है ना। तो जब आप ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो देख रहे होते हैं तो सबसे पहले तो आपको देखना पड़ता है कि स्ट्रिपिंग कॉस्ट क्या है, ओवरबर्डन निकालने में कितना खर्चा कर रहे हैं, मिनरल निकालने में कितना खर्चा कर रहे हैं और टोटल माइनिंग में कितना खर्चा है। क्या-क्या देखें आप, आप देखें ओबी निकालने का खर्चा, ओबी निकालने का खर्चा, इसके बाद क्या देखें, मिन और का, और का दाम, और का प्राइस कितना में बेच रहे हैं आप, कितना फाइव में बेच रहे हैं। उसके बाद देखिए माइनिंग का खर्चा, माइनिंग प्लस रिक्लेमेशन, रिक्लेमेशन का खर्चा, ठीक है। ये चीज़ आप अगर पता रहे तो आपको ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो जानने में ज़्यादा तकलीफ नहीं होगा, ठीक है। ये चीज़ अगर आपको पता है तो आपको ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो जानने में ज़्यादा तकलीफ नहीं होगा, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिए ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो वाला। चलिए, पहले भी कह रहे थे हम कि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस कीजिए, अभी भी कह रहे हैं यही बात कि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस कीजिए, डीप में पढ़ना पड़ेगा, पहले वाला कंडीशन नहीं रहा। अभी लाइव बच्चे कम हैं, शायद <clears throat> लेक्चर जाके देखेंगे, है ना, एक बार देख लेते हैं, एक मिनट लेक्चर देख रहा है कि नहीं देख रहा है।
One sixty eight, one twenty seven, हाँ लेक्चर तो देख रहा है सब, लेक्चर तो देख रहा है। इसका मतलब है कि <clears throat> लाइव क्लास में कम लड़का आता है और बाकी लेक्चर देख लेता है, रिकॉर्डेड लेक्चर, मतलब दो अढ़ाई सौ बच्चा क्लास रेगुलर कर रहा है, ठीक है, चलेगा, ओके। चलिए अभी एक और चीज़ हम लोग देखते हैं, ठीक है, ओवरऑल स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होता है। अब हम लोग आते हैं और एक चीज़ देखते हैं, overall stripping ratio, overall stripping ratio ये क्या होता है भाई। एक तो आप जान रहे हैं बी एस आर जो कि बहुत सारे किताब में लिखा हुआ है, एक जो है ओवरऑल स्ट्रिपिंग रेशियो ये बहुत सारे किताब में नहीं दिया हुआ है, कुछ ही किताब में दिया हुआ है। जैसे एक एक गोराई साहब का अगर किताब आप पढ़िएगा तो आपको मिलेगा कि ओवरऑल स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होता है, ठीक है। तो ओवरऑल स्ट्रिपिंग रेशियो का जो फार्मूला होता है वो होता है वॉल्यूम ऑफ वेस्ट मटेरियल, ठीक है, इनटू डेंसिटी, सेम चीज़ है, डेंसिटी ऑफ वेस्ट मटेरियल, ठीक है। मतलब सिंपल भाषा में इसको हम लिखते हैं, किताबी लिखना सही नहीं रहेगा, इसको सिंपल भाषा में लिखते हैं, रुको। चलिए इसको ऐसे लिखते हैं, volume into density divided by volume into density. तब आप कहिएगा तो कट जाएगा, नहीं कटेगा। ऊपर में ओबी वाला लिखेंगे और नीचे में ओर वाला लिखेंगे, बस यही होता है ओवरऑल स्ट्रिपिंग रेशियो। ऊपर में ओबी वाला लिखेंगे, नीचे में ओर वाला लिखेंगे। ओवरबर्डन क्या होता है, वेस्ट मटेरियल होता है जनरली, और और क्या होता है, और जो मिनरल आप निकाल रहे हैं, कोयला निकाल रहे हैं तो नीचे कोयला वाला लिखेंगे, तो कोयला का वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, ऊपर में इसका वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। जैसे एक एग्जांपल दे रहे हैं आपको, मान के चलिए कि आप ओवरबर्डन निकाल रहे हैं, उसका वॉल्यूम दिया हुआ है, है ना, फोर मीटर क्यूब, ओके, और डेंसिटी दिया हुआ है, यानी रॉ दिया हुआ है, डेंसिटी को हम लोग रॉ से डिनोट करते हैं, ठीक है। रॉ मान के चलिए दिया हुआ है ओवरबर्डन का वन पॉइंट वन ही दिया हुआ है, चलिए मान के चलिए वन दिया हुआ है, है ना, सुविधा के दृष्टिकोण से इसको वन मान लेते हैं। उसके बाद मिनरल का दिया हुआ है, मिनरल में बोला है कि कोल है, मिनरल में क्या है, कोल है, तो उसका डेंसिटी वॉल्यूम दिया हुआ है, मान के चलिए उसका वॉल्यूम दिया हुआ है, अ, पाँच मीटर क्यूब, ठीक है, मीटर क्यूब नहीं होगा, यूनिट हटा देते हैं, सिंपल रखते हैं इसको, है ना, कंफ्यूज नहीं करते हैं आपको। और डेंसिटी मान के चलिए, ये डेंसिटी है 1.2, तो अब बताइए क्या होगा, ओवरऑल स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होगा। तो बहुत ही सिंपल साधारण सा चीज़ है, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, बस पुट कर देना है। इसमें क्या करना है आपको, बस अगर फॉर्मूला याद है तो आपको बस पुट कर देना है। ओके, चलिए पुट करके हम लोग देखते हैं क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले वॉल्यूम लिखा है चार इंटू डेंसिटी है वन डिवाइडेड बाई पाँच इंटू वन पॉइंट टू। ऊपर में इंटू करेंगे तो चार आएगा, पाँच इंटू करेंगे तो शायद सिक्स पॉइंट टू आना चाहिए, है ना। तो काटेंगे तो आपका कुछ आंसर आ जाएगा कुछ ऐसे ही। तो मतलब बहुत ही सिंपल है, कहने का मतलब ये है कि ओवरऑल स्ट्रिपिंग रेशियो ये वाला फॉर्मूला आप याद रखिएगा, अगर कभी घुमा के देता तो ठीक है, नहीं भी देता है तो आप निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए ओके, क्लियर हो गया होगा, क्लियर हो गया सबका। थोड़ा सा डीप में हम जा रहे हैं, मानते हैं यार इस बात को कि हम थोड़ा डीप में जा रहे हैं, लेकिन ज़रूरी है भाई, आज का दौर में ज़रूरी है, ठीक है, सीरियसली लो, है ना, उसको मजाक में मत लो। ओके चलिए अभी थोड़ा सा और हम लोग कॉन्सेप्चुअल चीज़ का बात करते हैं और थोड़ा सा डिटेल में और जाते हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं, बस और जाते हैं। अगर आपसे कभी पूछेगा कि बताओ एक माइंस है, ठीक, एक माइंस है, उस माइंस का जो मिनरल रिजर्व है, उस माइंस का जो मिनरल रिजर्व है वो मान के चलिए सौ मिलियन टन है, तो बताइएगा माइंस का लाइफ कितना होगा। अब आप बोलोगे अरे यार ये कोई मतलब हुआ, ऐसा कोई क्वेश्चन पूछता है क्या, ऐसा फॉर्मूला है क्या? जी बिल्कुल है, बिल्कुल है निकालने का फॉर्मूला। आप में से कोई बता सकता है तो बताइएगा, अगर सौ मिलियन टन किसी मिनरल का सौ रखेंगे तो गड़बड़ा जाओगे तुम। एक काम करते हैं, इसको हम सिंपल कर देते हैं, ठीक है, फॉर्मूला के हिसाब से बैठ जाए उसको हम सिंपल कर देते हैं, ठीक है। मतलब कोई भी ऐसा डाटा देगा तो आप निकाल सकते हैं, ठीक है, कोई भी ऐसा डाटा देगा तो आप निकाल सकते हैं, सिंपल है, कोई बड़ा चीज़ नहीं है। 160 मिलियन टन, बिल्कुल सही, ये एकदम सही रखता है, परफेक्ट बैठ जाएगा फार्मूला में। बताओ भाई, अगर कोई जगह पे आप सर्वे किया और आपको पता चला 160 मिलियन टन रिजर्व है, तो बताइए लाइफ क्या होगा, मतलब कितना साल तक हम उस कोयला को निकाल सकते हैं या कितना साल माइंस का जिंदगी रहेगा। चलिए बताइएगा, आप किसी भी माइंस में आप काम करते होंगे, है ना। ठीक है सर, अच्छा पढ़ा रहे हैं, थैंक यू विपुल कुमार, तुमको समझ में आ रहा है, बहुत सारे बच्चों को समझ में आ रहा है, बहुत सारे बच्चे पता नहीं क्या सोच रहा है, बहुत सारे बच्चों को पता है कैसा मास्टर अच्छा लगता है, भगवान आ, मतलब हम ऐसा बुराई नहीं कर रहे, ये 200 क्वेश्चन कर लोगे ना तो 110% आएगा, 100% गारंटी है। दो सौ क्वेश्चन कर लोगे आएगा, ये 1500 क्वेश्चन कर लोगे 110% ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है। और एग्जाम जब खत्म हो जाएगा ना आपका, तो ऐसा टीचर दिखेगा नहीं आपको मार्केट में, ठीक है। फिर एक दो महीना शांत रहेगा, फिर वही सब बकैती करेगा जब एग्जाम आएगा। और इस टाइम ना आप खरीद लेंगे इस चीज़ को या इस कोर्स को खरीद लेंगे। कारण क्या हम बताते हैं, आपके अंदर डर है, आप एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं और आपके अंदर डर है, उसी डर का फायदा उठाता भाई ऐसा मास्टर। सौ क्वेश्चन कर लो आएगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन कर लो आएगा, हम बताते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक, हम बताते हैं इंपॉर्टेंट चीज़। एक बात बताओ, डीवाई डायरेक्टर लेवल का आदमी तुम्हारा क्वेश्चन सेट कर रहा है, डीवाई मैनेजर लेवल का आदमी एक क्वेश्चन तुम्हारा सेट कर रहा है, जीएम लेवल का आदमी तुम्हारा क्वेश्चन सेट कर रहा है, एक वो आदमी जो डिप्लोमा और बीटेक पढ़ा है वो क्रैक कर लेगा कि हाँ कैसा क्वेश्चन सेट कर रहा है। आप पैटर्न को समझ सकते हैं, आप समझ सकते हैं कि हाँ कॉन्सेप्चुअल पूछ रहा थोड़ा डीप में पढ़ेंगे, लेकिन एग्जैक्ट क्वेश्चन आप कैसे गेस कर सकते हैं भाई? आप कोई डायरेक्टर थोड़ी है, आप अगर है तो अपना अच्छे पायदान पे बैठे होते। खैर कोई बात नहीं, आते हैं आगे, है ना। तो मेरा बस यही कहना भाई कि प्रैक्टिकल रहो लाइफ में, प्रैक्टिकल रहो, है ना। तो प्रैक्टिकल रहो और प्रैक्टिकली सोचो, तुम्हारा ज़िंदगी है भाई, तुम्हारा ज़िंदगी है, ठीक है। चलिए, टीसीएस से <laughs> टीसीएस से डायरेक्ट कनेक्शन होगा सर का उसका, अच्छा ठीक है। टेस्ट लिया कीजिए, नहीं तो पढ़ा हुआ भूलने लगते हैं। जरूर लेंगे हरिओम, जरूर लेंगे, टेस्ट लेंगे। एक काम करते हैं, चौबीस तारीख है ना, हम चार तारीख को टेस्ट रखते हैं, दस दिन के बाद, ठीक है। हालत ख़राब हो जाएगा, ऐसा टेस्ट रहेगा जैसा कॉन्सेप्चुअल था वो बहु वही उसी टाइप का क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। चलिए टेस्ट हम रखते हैं हर हफ्ता या दस दिन में एक बार टेस्ट रखते हैं। टेस्ट नहीं एग्जाम होगा, टेस्ट का है बोल रहे हो उसको, दो सौ तीन सौ लड़का देगा, एग्जाम होगा। मेरा मूड खराब होगा तो हम टेलीग्राम में डाल देंगे, पाँच हज़ार बच्चा फिर फाइट करना पड़ेगा आपको, सोच लीजिएगा, तब आपको पता चलेगा असली कंपटीशन और कट ऑफ क्या है आपका, ठीक है। चलिए तो फिलहाल हम आते हैं आगे, है ना, करेंगे एक आध क्वेश्चन तो ऐसा, एक आध एग्जाम तो ऐसा ज़रूर करेंगे जिसमें आपको पता चलेगा एग्जैक्ट आपका कंपटीशन क्या है। तो लाइफ ऑफ माइंस के बारे में हम आपको बता रहे थे, कैसे आपको पता चलेगा जिंदगी क्या है भाई माइंस का, है? आप मैनेजर से लड़ जाइएगा, ठीक है, आप मैनेजर से लड़ जाइएगा लाइफ ऑफ माइंस के लिए कि हाँ जिंदगी क्या है लाइफ। तो इसका फॉर्मूला होता है एल बराबर one plus zero point two into six point five into underscore चार सी। अब ये एल जो है वो है लाइफ ऑफ माइंस, ठीक है, और जो सी है, सी क्या है, सी है एक्सपेक्टेड रिजर्व, एक्सपेक्टेड रिजर्व। ये फॉर्मूला से आप पता कर सकते हैं किसी माइंस का जिंदगी कितना दिन का है, ठीक है, किसी माइंस का जिंदगी कितना दिन का है ये आप पता कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए अभी इसको हम थोड़ा सा पुट करते हैं। हमने क्या बताया, हमने बताया 160 मिलियन टन था, तो 160 मिलियन टन को यहाँ पे रखेंगे, ओके। और बाकी तो कोई डाटा की जरूरत नहीं है, तो वन प्लस वन पॉइंट ये हो जाएगा आपका one point zero two into six point five into, अगर 160 को रखेंगे ना, ऐसे 160 को 4 से करेंगे तो कट जाएगा, तो फिर 2 आ जाएगा, यानी 40 हो जाएगा 2, इसके बाद इसका मतलब हो जाएगा ये 20, यानी कि यहाँ पे इंटू ट्वेंटी, ठीक है, इंटू ट्वेंटी। चलिए अब निकालने का कोशिश करते हैं, twenty into six point five into one point two, यानी कि वन फिफ्टी सिक्स, यानी कि हम कुछ गड़बड़ कर रहे हैं क्या, ठीक है, यानी कि 156 ईयर इसका लाइफ है। अब आप कहिए कि सर 156 साल किसी माइंस का ज़िंदगी हो सकता है। देखो यार ऐसा है कि यहाँ पे हमने कोई मेथड डिटेक्ट नहीं किया है। अगर आप method of extraction, method of extraction अगर आप ज़्यादा रखेंगे ना, है ना, या कम रखेंगे ना, तो उस पर इफेक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे कभी कभी one minus zero point two होता है, one minus zero point two होता है, अगर कीजिएगा तो जीरो पॉइंट एट आएगा, तो उससे अगर आप इंटू कीजिएगा ना, twenty into zero point eight into six point five, ठीक है, इंटू बस ये 104 साल, ठीक है, ये 104 साल भी आएगा। नहीं समझे, हम समझाते हैं आपको फिर से। देखो ऐसा है कि सबसे पहले तो आपको पता करना पड़ेगा कि कौन सा मेथड आप चला रहे हैं, ठीक है, उस पर अफेक्ट होगा, उस पर क्या होगा, उस पर असर पड़ेगा, है ना। फार्मूला क्या था, एल बराबर one minus zero point two लेते हैं, प्लस वाला इसमें, प्लस वाला का थोड़ा डीप कॉन्सेप्ट है, उतना डिटेल में जाना सही नहीं है। One minus zero point two लेते हैं। अब हम देखते हैं, मान के चलिए 160 मिलियन टन रिजर्व है। अभी हम ये नहीं बता पा रहे हैं कि उसका मंथली प्रोडक्शन क्या है या ईयरली प्रोडक्शन क्या है। मंथली प्रोडक्शन और ईयरली प्रोडक्शन से हम उसको घटा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम एग्जांपल बताते हैं, फिलहाल समझिए। एल बराबर वन माइनस जीरो पॉइंट टू कितना हो जाएगा, zero point eight, six point five कितना हो जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव रहेगा। और यहाँ पे अगर हम 160 पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। आप इसको इंटू करेंगे 104 साल आ जाएगा। अब आप कहेंगे सर 104 साल माइंस कैसे चलेगा? देखो ऐसा है, अगर प्रोडक्शन 160 मिलियन टन है, अब अगर इसको आप बढ़ा देंगे, अगर आप प्रोडक्शन को बढ़ा देंगे तो ये टाइम तो घट जाएगा ना, टाइम घट जाएगा ना, प्रोडक्शन बढ़ा देंगे तो टाइम घट जाएगा। लेकिन अगर सिंपली आपसे खाली पूछेंगे कितना साल तक आप कोयला निकाल सकते हैं, तो इतना साल तक कोयला निकाल सकते हैं। अगर प्रोडक्शन बढ़ा देंगे तो ये एज जो है वो घटता जाएगा, ठीक है। अगर प्रोडक्शन बढ़ा देंगे तो एज घटता जाएगा। तो ये फॉर्मूला याद रख सकते हैं आप, सिंपल सा फॉर्मूला है, फिर से हम लिख दे रहे हैं, है ना। एल बराबर one minus zero point two into six point five into four under root C, ठीक है। ये सी क्या है, ये है मिनरल रिजर्व, मिनरल रिजर्व।
और एल क्या है, ये है life of mines, life of mines. तो ये वाला चीज़ आप अगर पढ़ लिए हैं तो बहुत बेहतर है, है ना। चलिए आगे बढ़े हम। आप एग्जाम टाइम पे गायब हो जाते हैं, देखो गायब नहीं हुए थे, हम लगातार वीडियो लेक्चर डाल रहे थे। गायब क्यों हुए थे इसके पीछे कारण बताते हैं। अभी हम पढ़ा रहे हैं दस बजे से, अभी टाइम कितना हो रहा है, ग्यारह बज रहा है, लेकिन फिर भी आप एक घंटा भी दे चुके हैं। यही अगर हम वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड करके डालेंगे तो चालीस ही मिनट का डालेंगे, लेकिन वही डेढ़ घंटा के बराबर होगा, ठीक है। तो वीडियो लेक्चर हम बस इसके लिए डाल के रखे थे आपके लिए, है ना। चलिए, तो एक छोटा सा क्वेश्चन है आपसे, क्वेश्चन है, कोई मशीनरी अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं ओपन कास्ट में तो कितना इंक्लाइनेशन तक हम इस्तेमाल कर सकते हैं, बताइएगा। चलिए बताइएगा। वन इन टेन बता रहे हैं, कुछ बता रहे हैं, मतलब हम मशीन का बारे में पूछ रहे हैं कितना ग्रेडियंट तक आप कोई मशीन ओपन कास्ट माइंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो वन इन थ्री होगा इसका आंसर, ठीक है, बिल्कुल सही, वन इन थ्री होगा, बहुत कोई बता भी रहे थे, वन इन थ्री इसका आंसर हो जाएगा। ओके चलिए अब आते हैं आगे। आप में से कोई जानते हैं कि सेफ्टी बेंच क्या होता है? बताइएगा, सेफ्टी बेंच क्या होता है? नहीं जानते हैं, कोई बात नहीं, हम बता दे रहे हैं। ओके, एक आध छोटा मोटा सवाल है आपसे पूछ लेते हैं। मैनुअल क्वायरिंग में, मैनुअल क्वायरिंग में स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होता है? मैनुअल में बता रहा है, चलिए सेमी मैकेनाइज में बताइएगा। मैनुअल अगर आप बता रहे हैं तो फिर सेमी मैकेनाइज में बताइएगा क्या होता है।
चलिए ठीक है, ओके। सेफ्टी के सबसे पहले सेफ्टी बेंच समझते हैं, एक टर्म है सेफ्टी बेंच। सेफ्टी बेंच का एक और नाम है, इसको हम लोग बोलते हैं कट बेंच। इसको क्या बोलते हैं? कट बेंच बोलते हैं। सेफ्टी बेंच बोलो, कट बेंच बोलो, दोनों एक ही चीज़ है। क्या होता है भाई समझते हैं। मान के चले ये बेंच है हमारा, ठीक है, इस बेंच को हम काट लिए, इसको क्या किए, कट किए। जितना पोर्शन को काटने के बाद जितना पोर्शन को छोड़ दिए, यानी काटने के बाद जितना पोर्शन छोड़ दिए, जितना पोर्शन छोड़ दिए उसे हम क्या बोलेंगे, उसे कहेंगे सेफ्टी बेंच, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, सेफ्टी बेंच, यानी रिमाइंडर, रिमाइंडर है, reminder of bench, reminder of bench after cutting, after cutting is known as safety bench. अब ये क्या होता है हम समझते हैं और डिटेल में। चलिए सेफ्टी बेंच और डिटेल में समझते हैं। ये है बेंच, ये है बेंच, ये है बेंच, ये है बेंच। बड़ा गंदा ड्राइंग है यार, लेकिन कोई बात नहीं, समझो। मान के चलिए इतना पोर्शन को आप काट लिए, ठीक है, इतना पोर्शन को आप काट दिए, ऊपर का कुछ पोर्शन को काटे और फिर बाकी बचा, मतलब ये बेंच पहले ऐसे था, ठीक है, इतना था, लेकिन अब ये बेंच कुछ इतना ही बच गया, ठीक है, ये बेंच क्या था, इतना ही बच गया। तो इसको हम लोग बोलेंगे सेफ्टी बेंच। क्यों इतना छोड़ते हैं इसको? इसके लिए छोड़ते हैं कि ऊपर वाला बेंच अगर कभी किसी कारण से स्लाइड करता है, स्लाइड छोटा हो बड़ा हो, अलग अलग टाइप का हो सकता है। बेंच स्लाइड के बारे में भी पढ़ाएंगे आपको, पांच टाइप का स्लाइड होता है टोटल, है ना, स्लाइड के बारे में तो जरूर पढ़ना। तो ये बेंच अगर स्लाइड करता है तो इसका पोर्शन इस पे आ जाता है, यानी कि अगर ऊपर वाला बेंच है, ठीक है, अगर मान के चलिए ऊपर वाला बेंच है, एक मिनट, ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, दूसरा स्लाइड ले लेते हैं, लगता है इसमें बहुत ज़्यादा लिख दिए हैं, इसके लिए ऐसा हो रहा है, ठीक है। हाँ, तो हम क्या बोल रहे थे, हम बोल रहे थे मान के चलिए ये बेंच है, ये बेंच है, ये बेंच है, ये बेंच है, इस बेंच में हम इसका आधा पोर्शन को काट लिए, आधा पोर्शन छूट गया। आधा पोर्शन हम क्यों छोड़ के रखे हैं भाई? आधा पोर्शन इसलिए छोड़ के रखे हैं कि ये वाला बेंच जब स्लाइड करेगा ना तो इसी के ऊपर में गिर जाएगा, ये माल यहाँ तक नहीं पहुंचेगा, ठीक है। ऐसे कर करके जो बेंच को हम काट के छोड़ देते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेफ्टी बेंच बोलते हैं। सेफ्टी बेंच क्या होता है आपको पता चल गया। सेफ्टी बेंच को कट बेंच भी कहते हैं। क्यों छोड़ते हैं? ताकि ऊपर वाला जो बेंच का माल है उसी में जाके गिरे, उसके आगे नहीं बढ़े, फेलियर बड़ा ना हो, छोटा मोटा फेलियर होके मेरा रुक जाए, इसी के लिए हम लोग सेफ्टी बेंच या कट बेंच छोड़ते हैं, ठीक है। चलिए अभी क्वेश्चन है कि ये कब छोड़ते हैं और कहाँ छोड़ते हैं, है ना। हर लेवल पे, हर लेवल पर एक बेंच छोड़ेंगे। एक बेंच आपका क्या होगा, सेफ्टी बेंच होगा। एक बेंच क्या होगा, सेफ्टी बेंच होगा। तो ये लिख लीजिए, हर लेवल पे एक सेफ्टी बेंच छोड़ेंगे, ठीक है।
अब क्वेश्चन है कि सेफ्टी बेंच का चौड़ाई लंबाई डायमेंशन क्या होगा, ठीक है। तो मान के चलिए हाइट है, आ, इसको ऐसे करते हैं, मान के चलिए हाइट है दस मीटर, मान के चलिए बेंच का हाइट मान लेते हैं ऐसा दस मीटर हाइट है, तो इसका जो हाइट होगा ना, किसका, नॉर्मल बेंच का हाइट, नॉर्मल बेंच का हाइट था पहले दस मीटर, मान के चलिए एक नॉर्मल बेंच था उसका हाइट था दस मीटर। तो आप कह रहे हैं कि हम कितना पोर्शन को काटने के बाद जो छोड़ेंगे, माने सेफ्टी बेंच का हाइट कितना होगा, तो ये हो जाएगा दस into sixty five percent to seventy five percent, ठीक है, सेवेंटी परसेंट सॉरी। इसका मतलब ये हुआ कि सिक्स पॉइंट फाइव से लेकर के सेवन मीटर हम सेफ्टी बेंच का हाइट छोड़ेंगे, ठीक है। सेफ्टी बेंच का हाइट हम कितना छोड़ेंगे, सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन मीटर तक छोड़ेंगे, यानी पैंसठ से सत्तर प्रतिशत जो हाइट है ओरिजिनल मेरा, जो मेरा ओरिजिनल हाइट है, ठीक है, सेफ्टी बेंच हाइट कितना छोड़ेंगे भाई, तो सेफ्टी बेंच का हाइट होता है जो मेरा ओरिजिनल बेंच है, जो मेरा ओरिजिनल बेंच है इसका 65 टू 70 परसेंट, इसका 65 टू 70 परसेंट। मान के चलिए ओरिजिनल बेंच का हाइट था 10 मीटर, तो 10 मीटर का जब 65 या 70 परसेंट निकालेंगे ना तो इसका आंसर आ जाएगा, जब 10 मिनट का निकालेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा 6.5 टू 7 मीटर। ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है घुमा के, बोल सकता है कि बताओ सेफ्टी बेंच का हाइट क्या होगा, तो आधा लड़का देखेगा क्वेश्चन पेपर बोलेगा सर आउट ऑफ सिलेबस था। अरे भाई आपके सिलेबस का एक हिस्सा है, सेफ्टी बेंच का हाइट ऐसे निकालते हैं, यानी पैंसठ से सत्तर प्रतिशत, ये एक कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसको न्यूमेरिकल भी बना सकता है छोटा मोटा कुछ इधर उधर छेड़छाड़ करके, तो ध्यान रखिएगा। चलिए समझ में आ गया सेफ्टी बेंच, एक बार यस नो करिएगा। हाँ हाँ बहुत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे आयुष। एग्जाम क्वेश्चन पहले डिस्कस कर लीजिएगा, ये सब तो होता रहेगा। एग्जाम क्वेश्चन क्या डिस्कस करें, एग्जाम में तो सब सही ही दिया है, एक आधे आंसर हम तो देखे नहीं है, लड़का लोग से पूछे हैं भाई जो अच्छा अच्छा था, बोले कोई क्वेश्चन में डाउट लग रहा है कि गलत हो सकता है, तो लड़का लोग तो बोल रहा है कि नहीं ऐसा तो नहीं कोई क्वेश्चन जिसमें डाउट है कि हाँ ये गलत हो सकता है सही हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो ये आप समझ गए। बर्म का हाइट क्या होता है एक बार बताइएगा, बर्म का हाइट क्या होता है, ये पढ़ा हुआ है ना, ये तो बोलने का जरूरत नहीं है। टू एम जी होगा क्या, टू एम जी क्या होगा, किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है।
ठीक है। चलो एक और दिमाग में चीज़ आ गया, बड़ा ही अच्छा बात है। डंपर का व्हील के बराबर, डंपर के व्हील के बराबर होता है, यानी अगर आपसे कभी बर्म पूछेगा ना, बर्म, बर्म का हाइट, ठीक है, बर्म का हाइट अगर पूछेगा तो आप बोलिएगा diameter, height, height of, height of dumper का टायर, डंपर का टायर, डंपर का जो टायर होता है ना उसके हाइट के बराबर होता है, ठीक है, हाइट ऑफ डंपर के टायर, चलिए ओके, इससे ज़्यादा होता है, इससे ज़्यादा होता है। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं, हम किस टॉपिक पे थे, आते हैं आगे। चलो एक, एक और पॉइंट मेरे से मिस हो गया, overall slope angle. Overall slope angle कैसे निकालेंगे, तो इसको समझिएगा, हम कुछ समझाना चाह रहे हैं आपको। मान के चलिए ये हमारा बेंच है, ठीक है, ठीक है, ये है मेरा पहला बेंच, ये है मेरा दूसरा बेंच, ये है मेरा तीसरा बेंच, ये है मेरा चौथा बेंच। ड्राइंग पे मत जाइए, मेरा भावनाओं को समझिएगा, है ना। पहला बेंच का हाइट मान के चलिए कितना है, अ, मान के चलिए पंद्रह मीटर है। दूसरा का भी मान के चलिए पंद्रह मीटर है, मतलब सबका हाइट वही है, ठीक है, सबका हाइट वही है, एक्स है, एक्स क्या है पंद्रह मीटर है, ठीक है, पंद्रह मीटर, ओके। तो ये हो गया इसका हाइट। इसके बाद एक हो जाएगा slope angle, slope angle, slope angle मान के चलिए forty five degree slope angle हो जाएगा। दूसरा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं स्लोप एंगल, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ बेंच कितना है, चार टू है, है ना। Total number of, total number of bench कितना है, टोटल नंबर ऑफ बेंच है चार। इसके बाद अगर हम बोलेंगे बेंच का हाइट क्या है, बेंच का हाइट है आपका पंद्रह मीटर, ठीक है। स्लोप एंगल क्या है, ठीक है, स्लोप एंगल क्या है फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। स्लोप एंगल क्या है मेरा फोर्टी फाइव डिग्री। तो अब इसको निकालेंगे कैसे, है ना, ओके। इसके बाद ये चौड़ाई भी देखा जाता है, बेंच का चौड़ाई, बेंच का चौड़ाई मान के चलिए दस मीटर है, तो बेंच विड्थ, बेंच विड्थ मान के चलिए मेरा दस मीटर है, ठीक है। बेंच विड्थ मेरा कितना है, मान के चलिए कि दस मीटर मेरा बेंच का चौड़ाई, ओके, ठीक है। अब हम कैसे निकालेंगे ओवरऑल स्लोप एंगल, इसको समझिएगा, ठीक है। ओवरऑल स्लोप एंगल हम कैसे निकालेंगे इसको समझिएगा। तो ओवरऑल स्लोप एंगल बराबर होता है, ओवरऑल स्लोप एंगल बराबर होता है टोटल नंबर ऑफ बेंच। ये सब फार्मूला आपको कोई किताब में नहीं मिलेगा, ठीक है, कोई किताब में नहीं मिलेगा। इससे न्यूमेरिकल मिल सकता है लेकिन इसका फार्मूला जल्दी मिलता नहीं। टोटल नंबर ऑफ बेंच, है ना, एक मिनट यार, इसमें तो एक बेसिक चीज़ छूट गया, खाली फार्मूला लिख लेंगे तो आपका काम चल जाएगा।
एक मिनट एक मिनट, टेन इनवर्स, ठीक है, tan inverse total number of bench into bench height, total number of bench into bench height divided by, ठीक है, चूंकि टेन इनवर्स है तो अभी से बात है एंगल नीचे भी आएगा कुछ, total number of bench into bench height, इसके बाद total number of bench minus one, total number of bench minus one into bench width, bench width, ठीक है, प्लस, प्लस फिर तुम्हारा वही रहेगा। एक मिनट, एक बहुत बड़ा फॉर्मूला है लेकिन क्या करे भाई, ऐसा ही है, अब जो है यही है, अब क्या कर सकते हैं, खाली फॉर्मूला याद रखेंगे तो आपका काम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे भी है total number of bench, bench, देखो ऐसा क्वेश्चन इसलिए नहीं पूछता है ना, देखो रीजन बताते हैं, ऐसा न्यूमेरिकल इसलिए नहीं पूछता है, गेट वेट में पूछता है, इसमें नहीं पूछता है, इसलिए क्योंकि आपको साइंटिफिक कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, साइंटिफिक कैलकुलेटर का जरूरत पड़ता है ऐसा कैलकुलेशन करने के लिए, इसलिए खाली फार्मूला को याद रखेंगे तो हो सकता है फार्मूला दे दे, है ना। तो total number of bench into bench height divided by total number of bench minus one into bench का width plus total number of bench into bench height, वही वाला चीज़ यहाँ जो यहाँ लिखे, जो यहाँ पे लिखे वही चीज़ को आपको यहाँ लिखना है नीचे, है ना, और उसके बाद डिवाइडेड बाई आपका टेन और जो स्लोप एंगल है, स्लोप एंगल, ये हो जाता है पूरा overall slope angle. Overall slope angle कुछ ऐसा ही निकालते हैं, ठीक है। अब इस फॉर्मूला को देख के आपको शायद ना समझ में आ रहा हो कि क्या बोल रहे हैं सर, तो चलिए हम इसको फिर से सिंपल भाषा में फिर से लिख दे रहे हैं, है ना। Tan inverse total number of bench into bench height divided by total number of bench minus one, total number of bench minus one into bench width, कोई किताब में नहीं मिलेगा, मैं कह रहा हूँ, मैं खुद बनाया हूँ बैठ के। इसके बाद into total number of bench into bench height, bench height divided by, divided by tan inverse slope angle, tan inverse किसका भाई, स्लोप एंगल, ये है। हालांकि ये आपकी लेवल का नहीं है, थोड़ा सा ऊपर है, लेकिन फिर खाली फार्मूला लिख लीजिए। ऐसा न्यूमेरिकल पूछने का चांसेस इसलिए नहीं बनता क्योंकि साइंटिफिक कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, ठीक है। एक बार लिख लीजिएगा इसको, बताइएगा हुआ कि नहीं हुआ।
Mine converse conservation development rule दिखा दें, बात पढ़ा दें कभी। चलो इसको लिख लो, इसको लिख लो। देखो थोड़ा डीप तो हम जाएंगे भाई, तुमको बोरिंग लगे, तुमको अच्छा लगे, मज़ा आए नहीं आए, है ना, हम वही सब टॉपिक पढ़ाए जिसमें आपको मज़ा आए, तो फिर वो ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछेगा ना एग्जामिनर, ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछता ना कि जो जो टॉपिक पढ़ने से मज़ा आए, वो तो सब टॉपिक को मिला जुला के पूछता है, ठीक है। तो <laughs> ऐसा समझ के चलिए कि मान के चलिए हम बहुत आसान आसान चीज़ पढ़ाएंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा कि हाँ ये तो जानते हैं, ये तो जान गए, ये तो जान गए, तो फिर आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। लेकिन प्रैक्टिकल बात यह है कि एग्जामिनर वैसा नहीं देखेगा ना कि मज़ा आएगा कि नहीं आएगा लड़का को, वो तो क्वेश्चन पूछेगा किसी भी टॉपिक से मिला जुला के। तो सब देखना जरूरी है, जानना जरूरी है। ओके, लिख लिए हैं, चलिए ओके, चलो कोई बात नहीं। देखो नेगेटिविटी तो फैलता ही है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, नेगेटिविटी फैलता ही है, कोई समस्या नहीं है, बस हमको इतना पता है कि पॉजिटिविटी हर नेगेटिविटी को काट देता है। चलिए अभी देखो एस के दास साहब का ये कहना है, एस के दास साहब का कहना है कि जो बेंच का हाइट होता है ना, ठीक है, बेंच का विड्थ और हाइट के बीच में बोल रहा है कि बेंच का जो विड्थ होता है वो इक्वल टू हो जाएगा zero point three three percent into bench height. ये क्या है, ये एक थंब रूल है, थंब रूल है। देखो ऐसा है कि हम लोग जानते हैं कि कम नहीं होना चाहिए, है ना, चौड़ाई कभी भी हाइट से कम नहीं होना चाहिए, इतना हम लोग जानते हैं। लेकिन मान के चलिए कि अगर हमको बेंच हाइट के बराबर रखना है तब हम क्या करेंगे, तब हम इस थंब रूल का इस्तेमाल करेंगे। थंब रूल क्या है, ये एस के दास साहब का कहना है कि सिंपल सा तरीका है, मान के चलिए बेंच का जो चौड़ाई है वो कितना रखना है ये आपको पता नहीं है, लेकिन बेंच का हाइट तो आपको पता है। बेंच का हाइट मान के चलिए कि पाँच मीटर बेंच का हाइट है, तो आप उस पाँच को जीरो पॉइंट थ्री थ्री से इंटू करेंगे, जो आएगा उतना आप बेंच का चौड़ाई रखेंगे, ठीक है। चलिए इसको इंटू करने का कोशिश करते हैं, zero point three three into five, तो ये हो जा, आपका हो जाएगा, है ना, मतलब zero zero three three percent बढ़ना चाहिए, ठीक है, इंटू नहीं करेंगे, इतना परसेंट बढ़ना चाहिए। ओके, एक, एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन है आपसे, चलिए हम आपको एक क्वेश्चन दे रहे हैं, आपको इसका आंसर बताना है, ठीक है। क्वेश्चन ये है, final bench face angle may be very steep even more than डैश डिग्री, ठीक है, ये एस के दास साहब का कहना है, मेरा कहना नहीं है, ठीक है। चलिए, हालांकि सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी एक बार डिस्कस कर ही लेते हैं ना, क्या दिक्कत है। 75 degree, 85 degree, 95 degree, 45 degree, बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। डी बता रहे हैं, लेकिन इसका आंसर आपको जानकर ताजुब होगा, 85 डिग्री है। अब आप कहिएगा सर नियम कानून का वायलेशन हो रहा है, वो अलग बात है भाई, वो अलग बात है, लेकिन फिलहाल फाइनल बेंच का जो फेस एंगल होता है वो ज़्यादा स्टीप भी हो सकता है, 85 डिग्री से ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। ऐसा है समीर कुमार दास साहब का कहना है ना। अगर आपके पास Surface Mining टेक्नोलॉजी है तो पेज नंबर 8 निकालिएगा तो उसमें ये लिखा हुआ है, आप वहाँ जाके कंफर्म कर सकते हैं। अगर ऐसा क्वेश्चन दे देगा तो 99.9% बच्चा छड़ जाएगा एक क्वेश्चन में, ठीक है। इसीलिए डीप कॉन्सेप्ट होना बहुत ज़रूरी है, है ना। तो सिर्फ वही कुछ चीज़ नहीं पढ़िए जो पढ़ने में मज़ा आता है, जो पढ़ने में मज़ा नहीं आता उसको भी कभी पढ़िए, है ना। लेकिन जनरली 80 डिग्री हम लोग रखते हैं, राउंड ऑफ के तौर पे हम लोग 80 डिग्री रखते हैं। हालांकि ऐसा जा सकता है, कुछ स्पेशल सिचुएशन होते हैं जिनमें ऐसा जा सकता है, ठीक है। चलिए ओके, चलो यहाँ तक क्लियर। अच्छा और रहने बढ़ाएं कि रहने दे, क्योंकि हम पहले चाह रहे हैं ना कि जो आलतू फालतू चीज़ उसको पहले हम निपटा लेते हैं, उसके बाद अच्छे अच्छे टॉपिक को जो पकड़ेंगे ना, एक आध दिन लगेगा ज़्यादा नहीं, उसके बाद अच्छे अच्छे टॉपिक को पकड़ेंगे, जैसे डंप का फेलियर कैसा होता है, स्लोप का फेलियर कैसा होता है, प्लानिंग कैसे किया जाता है, है ना। इसका आंसर क्या होगा, कोई आंसर बताओ यार। Which of the following is not a safety device used in shaft, इनमें से कौन सा सेफ्टी डिवाइस नहीं है। डी अटैचिंग हुक जिसको सेफ्टी हुक कहते हैं, सेफ्टी कैचेज, कैप्स या राइडर। राइडर तो होता है अनड्यू स्विंगिंग को रोकने के लिए, है ना, तो इसको देख लो, ठीक है। देखो <clears throat> थोड़ा सा अगर आपके पास टाइम कम बच रहा है कोई बात नहीं, अब लाइव क्लास नहीं कर रहे हैं, जैसे ज़्यादातर बच्चा लाइव क्लास नहीं कर रहे हैं, है ना, लाइव क्लास की जगह पे वो वीडियो लेक्चर देख लेते हैं, जैसे देखिए 168, 142, 150, है ना, तो 50 52 लाइव क्लास आता है, बाकी 200 150 जो है वो ऑफलाइन देख लेता है, तो कोई दिक्कत नहीं, आप ऑफलाइन, ऑफलाइन भी देख सकते हैं, लेकिन लाइव क्लास में एक अलग इंटरेक्ट बनता है यार, है ना, तो लाइव क्लास में आओ। अभी समय का थोड़ा सा दिक्कत है लड़का लोग को, इसलिए हम किसी को फोर्स नहीं कर सकते हैं, बट अपना हिसाब से अगर लाइव क्लास में आओगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा मेरे हिसाब से। चलिए ओके, कुछ अब आते हैं कुछ और भी टॉपिक पे। एक पॉइंट है टोपोग्राफिकल, टोपोग्राफिकल सर्वे किस रेशियो में किया जाता है, ठीक है। टोपोग्राफिकल सर्वे किस रेशियो में किया जाता है, या फिर हम कहेंगे ऐसा क्वेश्चन कि टोपोग्राफिकल सर्वे जब आप करते हैं तो कॉन्टूर इंटरवल क्या होगा, कॉन्टूर इंटरवल क्या होगा। आप में से कोई पढ़े हैं तो बता सकते हैं, बताइएगा। मशीनरी भी होगा यार, मशीनरी भी होगा। टोपोग्राफिकल सर्वे अगर आप पढ़े हैं तो बताइएगा, कोई बात नहीं। ऑप्शन, ऑप्शन चलिए ऑप्शन देखते हैं। जस्ट अ सेकंड, मेरा चार्ज खत्म हो गया, चार्ज लगा लेते हैं। हम्म। ऑप्शन देते रहे। पहला ऑप्शन है वन इज टू एक हज़ार, दूसरा ऑप्शन है वन इज टू दो हज़ार, तीसरा ऑप्शन है बोथ, चौथा ऑप्शन है नन। ये हम टोपोग्राफिकल स्केल पूछ दिए, ये स्केल पूछ दिए। और कंटूर इंटरवल का ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है एक मीटर से दो मीटर, दूसरा ऑप्शन है पाँच मीटर, तीसरा ऑप्शन है दस मीटर, चौथा ऑप्शन है नन ऑफ दिस. चलिए बताइएगा, इसको हम क्वेश्चन नंबर वन और इसको क्वेश्चन नंबर टू, चलो बताओ। देखो टोपोग्राफिकल सर्वे जो किया जाता है वो किसी भी जगह का टोपोग्राफी को देखा जाता है, उस जगह से क्या है नहीं है उस सब चीज़ों को देखा जाता है टोपोग्राफिकल सर्वे। ये हमेशा किया जाता है वन इस टू एक हज़ार या वन इस टू दो हज़ार रेशियो में, यानी इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बोथ, यानी कि वन इस टू एक हज़ार रेशियो या वन इस टू दो हज़ार रेशियो दोनों में से किसी भी रेशियो में कर सकते हैं। और जो कंटूर इंटरवल होता है वो एक से दो मीटर होता है। जनरल कंटूर इंटरवल होता है पाँच मीटर, आपको ऐसा ऑप्शन देके कंफ्यूज कर सकता है, लेकिन एक से दो मीटर आपका होता है कंटूर इंटरवल, ठीक है। एक से दो मीटर कंटूर इंटरवल किसके लिए होता है, टोपोग्राफिकल सर्वे के लिए। तो टोपोग्राफिकल सर्वे बनाया जाता है या जियोलॉजिकल मैपिंग बनाया जाता है, जियोलॉजिकल मैपिंग बनाया जाता है किसका, ओपन कास्ट का, किसका, ओपन कास्ट का। अगर स्पेसिफिक ओपन कास्ट के बारे में पूछेगा ना तो वन इस टू पाँच हज़ार कभी टिक नहीं मारिएगा, गलत हो जाएगा सर, गलत हो जाएगा। ये वन इस टू एक हज़ार या फिर वन इस टू दो हज़ार रेशियो में बनाया जाता है, ठीक है। ज़्यादातर लड़का वन इस टू पाँच हज़ार मार के अपना गुड़ गोबर कर लेगा, लेकिन जूलॉजिकल मैपिंग अगर ओपन कास्ट माइंस के लिए बना रहे हैं और बॉडी बाउंड्री या सब चीज़ को दिखा रहे हैं, मिनरल इनकॉर्पोरेट को दिखा रहे हैं, outcrop, special feature, structural feature, ये सबको दिखा रहे हैं, तो एक इस टू एक हज़ार या एक इस टू दो हज़ार रेशियो में बनाया जाएगा, ठीक है। वन इस टू एक हज़ार या वन इस टू दो हज़ार रेशियो में बनाया जाएगा जूलॉजिकल प्लान या जूलॉजिकल मैपिंग, ठीक है। क्लियर हो गया सबका?
देखो टोपोग्राफिकल क्या है बेसिकली उसका स्पेशल फीचर जितना भी ऊपर से, अगर हम मैप में देख रहे हैं ऊपर से, ठीक है, जिसमें देख रहे हैं हाइट कितना है, हाइट कम है ज़्यादा है, एलिवेशन कम है ज़्यादा है, ठीक है, तो ये सब चीज़ को अगर हम देख रहे हैं ना ऊपर ऊपर से, तो उसको हम लोग बोलते हैं टोपोग्राफी, ठीक है। चलिए अभी एक क्वेश्चन है आपसे, टी आर ट्रेंच, ट्रेंचेज के बारे में पहले ही बता, चलो ट्रेंचेज, ट्रेंचेज के बारे में आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो कोई बात नहीं, बताते हैं। मान के चलिए ये है आपका माइंस, ये है क्या है, माइंस है। यहाँ आप क्या कर रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं, माइंस में माइनिंग करेंगे और क्या करेंगे, तो माइंस है, इसमें आप कर रहे हैं माइनिंग। तो माइंस के चारों ओर ऐसे छोटा सा नाला बना के घेर दिया जाता है, पूरा जगह ऐसे छोटा सा नाला बना के घेर दिया जाता है। ये जो नाला है ना, इस नाला को बोलते हैं ट्रेंच। क्या बोलते हैं, ट्रेंचेज बोलते हैं। और इस नाला में ना पानी भर दिया जाता है, पानी भर देंगे, चाहे आप माइंस के अंदर का ही पानी इसमें डाल दें वो भी काम चल जाएगा, या तो बाहर से कहीं से लाके भर देंगे, पानी भर देंगे। क्यों ऐसा करते हैं, क्योंकि उसके बाद में पेड़ है, पौधा है, जंगल है, बस्ती है, है ना, पेड़ है, पौधा है, ठीक है, जंगल है कहीं, बस्ती है कहीं, ठीक है। तो इस माइनिंग एक्टिविटी के कारण कुछ भी ऐसा, अगर मान ले माइंस में ऐसा होता आग लग जाए, स्पॉन्टेनियस हीटिंग हो जाए, तो वो आपका आग इस और से इस और नहीं फैले, मतलब कि वो ट्रेंच के बाहर ना जाए, इसके लिए हम लोग ट्रेंच बना देते हैं। क्या करते हैं, ट्रेंच बना देते हैं, ठीक है। ट्रेंच हम लोग एक किलोमीटर से ज़्यादा का भी हो सकता है, कई किलोमीटर का भी हो सकता है, ठीक है, और कम भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि माइन बाउंड्री कितना है, उस चीज़ पे ये डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए अभी ट्रेंचेज, ट्रेंचेज के बारे में और भी ज़्यादा डीप में जाना सही रहेगा नहीं रहेगा, कोई बात कोई बात नहीं, हम चले जाते हैं ना, क्या दिक्कत है। देखो इतना चौड़ा होता है, 1.5 मीटर मिनिमम चौड़ाई होगा इसका, मिनिमम जो विड्थ होगा ट्रेंच का वो हम लोग जनरली इतना रखते हैं, ठीक है ना, मिनिमम विड्थ कितना रखते हैं इतना। अब अगर मिनिमम डेप्थ की बात करें, मिनिमम डेप्थ की बात करें, है ना, तो ये दो मीटर होता है मिनिमम, नहीं यहाँ पे सिर्फ डेप्थ लिखना सही रहेगा। डेप्थ जनरली दो मीटर होता है, मिनिमम विड्थ की बात करें तो 1.5 मीटर होता है ट्रेंच का, ठीक है। ये ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि उस जगह का स्टार्टा क्या है। अगर मान के चलिए सॉफ्ट सॉइल है, है ना, या उसमें कार्बोनिसियस मैटर है, तो, तो हम लोग ज़्यादा डीप में भी जाएंगे और चौड़ा भी ज़्यादा करेंगे। लेकिन अगर कार्बोनिसियस मैटर नहीं है, नॉर्मल चट्टान है जिसमें आग नहीं लग सकता है, तो उस कंडीशन में आप नॉर्मल करेंगे। कार्बोनेसियस चट्टान का मतलब क्या होता है, कार्बोनेसियस का मतलब जिसमें कार्बन पाए जाते हैं, ठीक है, या ऐसे कोई पदार्थ पाए जाते हैं जो जल सकते हैं। जैसे कुछ मिट्टी होता है जो जलनशील नेचर का होता है, मिट्टी जल जलता है जो बिल्कुल जलता है। कुछ मिट्टी ऐसे होते हैं जिसमें कार्बन के पदार्थ पाए जाते हैं और उस मिट्टी में आग भी लगता है। और आपको जान के ताजुब होगा कि इस मिट्टी में कोयला के कंपेयर में जल्दी आग लगता है।
ठीक है। इसीलिए कार्बोनेसियस मैटर हमारे लिए ज़्यादा हाजार्डियस है, ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि उसमें कार्बन का मात्रा ज़्यादा पाया जाता है तो मिट्टी में आग लग जाता है और मिट्टी में कोयला की तुलना में जल्दी आग लगता है और बुझाना भी मुश्किल होता है। एक बार अगर मिट्टी में आग लग गया तो फिर उसको बुझाने के लिए आप अगर पानी का प्रयोग करते हैं, पता चला आज आग बुझाएं, एक हफ्ता बाद फिर लग गया, फिर आग बुझाएं, एक हफ्ता बाद फिर लग गया, फिर उसको आप क्या किए, आप सैंड से कवर कर दिए, अगर थोड़ा सा भी गैप फिर हो गया तो फिर आग लग गया, तो परेशान हो जाते हैं आप इस कार्बोनेसियस मैटर के चक्कर में, ठीक है। चलिए ओके, तो अभी देखिए ओपन कास्ट माइंस में हम कुछ टर्मोलॉजी आपको लिखेंगे जो आपत्तिजनक लगेगा, लेकिन आपत्तिजनक क्वेश्चन ही पूछा जा सकता है। ओपन कास्ट माइंस में ट्रेंच बनाया जाता है, जो बिल्कुल बनाया जा सकता है। क्या ओपन कास्ट माइंस में सेलो पिट बनाया जा सकता है? क्या ओपन कास्ट माइंस में डीप पिट बनाया जा सकता है? क्या ओपन कास्ट माइन में एडिट बनाया जा सकता है? बिल्कुल ये सब कुछ बनाया जा सकता है। ट्रेंच हम बनाते हैं बाहरी एरिया को घेरने के लिए, ठीक है, बाहरी एरिया घेरने के लिए हम लोग ट्रेंच बनाते हैं, ठीक है। सेलो पिट क्यों बनाते हैं? हम सैम्पलिंग करने के लिए सेलो पिट बनाते हैं। डीप पिट क्यों बनाते हैं? हम सैम्पलिंग करने के लिए डीप पिट बनाते हैं, ठीक है। ऑडिट क्यों बनाते हैं? हम सैम्पलिंग करने के लिए ऑडिट बनाते हैं। सैम्पलिंग क्या होता है? अलग अलग जगह से अब अलग अलग कोर का, ओर का, मिनरल का, रॉक का, चट्टान का सैंपल उठाते हैं और लैब में जाकर जाँच करते हैं, भैया इसमें कौन सा मेथड से हम कोयला काटें, उसी को सैम्पलिंग कहते हैं, ठीक है। अगर आप सेलो डीप बन, सेलो पिट बना रहे हैं तो इसका डेप्थ कितना होगा? दो से तीन मीटर इसका डेप्थ होगा। अगर आप डीप पिट बना रहे हैं तो इसका डेप्थ क्या होगा? आठ मीटर से बारह मीटर इसका डेप्थ होगा। अगर आप ऑडिट बना रहे हैं तो इसका डेप्थ क्या होगा? तो ऑडिट का बेसिकली डेप्थ तो नहीं इंपॉर्टेंट होता है, इसमें जो लेंथ होता है ऑडिट का वो इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है सौ से दो सौ मीटर। चलिए, हमने आपको बताया कि आप एक ट्रेंच काटे, ट्रेंच मतलब माइंस के एरिया को घेरे। सेलो पिट क्यों बनाया जाता है? सेलो पिट मान के चलिए मिनरल है, ठीक है। मिनरल में हम क्या करेंगे, छोटा सा कुआँ जैसा बनाएंगे और कुआँ बनाने के बाद हम छोड़ देंगे उसको। क्यों छोड़ेंगे भाई? क्योंकि कुआँ बनाए तो कुआँ बनाने के बाद आसपास से जो पानी सिपजेगा उसको देखेंगे, कितना दिन में ये जो कुआँ है तोपा जा रहा है, तोपा जा रहा है का मतलब ढक जा रहा है प्रेशर के कारण, उसको देखेंगे। तो बहुत सारा चीज़ को एब्जॉर्ब किया जाता है ताकि हम पता कर सके कि भाई चट्टान का प्रॉपर्टी क्या है। हम पता चलेगा आज कुआँ खोदें और अगला दिन आकर देख रहे हैं तो ये कुआँ गायब हो गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि इधर जो प्रेशर पड़ रहा है रॉक में, जो अलग अलग टाइप का चट्टान में प्रेशर पड़ रहा है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस जगह पे हम कुछ ऐसा मेथड अडॉप्ट करेंगे जहां पे वो रॉक प्रेशर झेल पाएगा। यानी जियो मैकेनिकल प्रॉपर्टी को पता करने के लिए हम लोग सेलो पिट, डीप पिट और ऑडिट बनाते हैं और साथ ही साथ उसका सैम्पलिंग करने के लिए, ठीक है, सैम्पलिंग करने के लिए plus geo mechanical property, geo mechanical property को पता करने के लिए हम लोग सेलो पिट, डीप पिट और ऑडिट बनाते हैं। तो ये तीनों हम ओपन कास्ट माइंस में बना सकते हैं, ठीक है।
अगर सेलो पिट बना रहे हैं तो 2 से 3 मीटर, अगर डीप पिट बना रहे हैं तो 8 से 12 मीटर, और अगर ऑडिट बना रहे हैं तो 100 से 200 मीटर। अब आप कहेंगे इसको बनाते कब है? जब आप माइनिंग स्टार्ट करने वाले होते हैं, प्लानिंग कर रहे होते हैं कि हाँ कौन सा मेथड से कोयला काटें, कहाँ हम बॉक्स का डालें, तो उसी टाइम आपको ये सब चीज़ करना पड़ता है, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया, एक बार बताइएगा सबको। चैट में अलग ही चैट चल रहा है तुम लोग का यार। देखो दिलीप कुमार कह रहे हो ये सब कभी एग्जाम में नहीं आने वाला है, है ना। देखो एक चीज़ बताते हैं तुमको दिलीप कुमार, ठीक है, ठीक है, तुमको जाना चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नेगेटिविटी मत फैलाओ, है ना। देखो कुल मिलाकर के यही है ना कि तुम डायरेक्टर नहीं है यार, डीजीएमएस का या डीवाई डायरेक्टर नहीं है। पहले भी हम कह रहे थे कॉन्सेप्चुअल इंपॉर्टेंट है, जैसा पढ़ाएं उस टाइप का क्वेश्चन पूछा, अभी भी कह रहे हैं कॉन्सेप्चुअल इंपॉर्टेंट है। टीसीएस कौन सा पेपर लेगा ना तो आपको पता नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए ना आप अगर करना चाह रहे हैं खुद से भी तो खुद से भी पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, कहीं से पढ़ो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरा यही मानना है कि पुराना पद्धति को छोड़ दो, पुराना पद्धति से पढ़ना छोड़ दो, पुराना सिस्टम को छोड़ दो। अगर आप कहीं ऐसा जगह पढ़ रहे हैं जहाँ पुराना ही मेथड से पढ़ाया जा रहा है, सी एम आर एक्ट यही सब, इसके आगे नहीं पढ़ रहा है, तो फिर आपको अलग से ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। उस जगह पे आप एक्ट रूल रेगुलेशन का क्लास कीजिए, लेकिन फिर अलग से आपको डीप में पढ़ना पड़ेगा। या फिर अगर खुद भी आप पढ़ रहे हैं तो खाली C M R act rule नहीं पढ़िए, उसके अलावा और भी डीप में आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। मेरा यही कहना है, बाकी आपका मर्जी, आपका लाइफ, योर लाइफ। चलिए हमको फ़र्क नहीं पड़ा पहले भी, अभी भी नहीं पड़ रहा है, है ना। चलिए ठीक है, अभी इतना ही रहने देते हैं, अगला दिन हम और थोड़ा सा डीप में पढ़ाएंगे, मतलब डीप में नहीं और बहुत सारे टॉपिक उसको कवर करेंगे, आज इतना ही रखते हैं, ठीक है। एग्जाम में गायब नहीं होंगे, टेंशन मत लो, एग्जाम में गायब नहीं होंगे। एग्जाम में हम वीडियो लेक्चर दे रहे थे यार, गायब नहीं थे। तुम जाके व्हाट्सअप ग्रुप खोलो और देखो, तुम व्हाट्सअप ग्रुप नहीं खोल रहा होगा, है ना, बहुत कोई होता है जो कसम खा लेता है कि एग्जाम के टाइम मोबाइल नहीं टच करेंगे, तो तुम व्हाट्सअप ग्रुप खोल के देखो कि बहुत सारा वीडियो लेक्चर हम डाले होंगे। पंप वम्प रिक्लेमेशन सब तो क्लियर किया ना यार, वो कब किए, एग्जाम के टाइम तो क्लियर किया आपका, राइटिंग रिपोर्ट किए, है ना, तो एग्जाम के टाइम ही किए थे, तो ऐसा नहीं है। चलो चलिए आज इतना ही रखते हैं। कौन कौन सा बुक कवर करेंगे आप? देखिए बुक हम जो कवर करने वाले हैं वो है surface mining technology by Samir Kumar Das, blasting by Samir Kumar Das, A K Gorai का जो माइनिंग इंजीनियर्स वाला किताब आता है, ठीक है। उसके अलावा और भी अगर कुछ हमको ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक दिखेगा, है ना, तो वो सब हम कोई भी किताब से उठा के पढ़ा सकते हैं। तो बेसिक किताब आपका कवर हो चुका है, डीजे देशमुख वगैरह सब कुछ कवर हो चुका है, लेकिन अब हम लोग थोड़ा एडवांस लेवल पे जाते हैं, थोड़ा डीप लेवल पे जाते हैं। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए सबको keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।
और जो यूट्यूब पे क्लासेस कर रहे हैं, यूट्यूब पे वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, आपसे एक जानकारी साझा करना है। जानकारी ये है कि जो क्लासेस कर रहे थे उनको तो पता होगा, आप नहीं कर रहे हैं कोई बात नहीं। एक्चुअल में मैं कुछ दिनों से काफ़ी डीप में पढ़ा रहा था, मतलब कुछ दिनों से नहीं, इस बार NCL का एग्जाम हुआ उससे पहले से मैं थोड़ा सा डीप में पढ़ा रहा था। तो बहुत सारे लोग थोड़ा नेगेटिविटी फैला रहे थे मेरे बारे में, है ना, कि मास्टर कुछ भी पढ़ाता है, बहुत ज़्यादा डीप में चला जाता है। लेकिन देखो एक एक चीज़ समझो, मैं एक ही चीज़ कह रहा हूँ, concept is power, concept is power. आप एक बात बताओ, दस हज़ार बच्चा को छांटना हो तो कैसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है? तो अभी मेरा कहना यही है कि आप अगर खुद से भी पढ़ते हो तो सिर्फ डीजे देशमुख या ओवरमैन हैंडबुक पे स्टक मत रहो, जितना हो सके ज्ञान बटोरो, जितना ज़्यादा हो सके ज्ञान बटोरो, अलग अलग टॉपिक को कवर करो, टच करो। एक किताब में अगर एक टॉपिक दिया है, दूसरे किताब में अलग अलग टॉपिक दिया है तो उसको कवर करो। और एक और चीज़ खास बात, कोई भी राइटर को उल्टा फुल्टा अनाप शनाप मत बोलो मेरे भाई, पूरा ज़िंदगी झोंका है वो राइटर, अपना ज़िंदगी झोंक के किताब लिखा है, तो उसमें कुछ टॉपिक हो सकते हैं उनका ओपिनियन अलग हो सकता है, कुछ और राइटर का कुछ अलग ओपिनियन हो सकता है, सब अपने फील्ड के महारथी हैं, इसीलिए कभी भी उन राइटर का अपमान मत करो, है ना। सब किताब अपनी जगह पे बेहतर है, सब टीचर अपनी जगह पे बेहतर है, कभी किसी टीचर का अनादर मत करो। अगर आप खुद से भी पढ़ना चाहते हैं तो बहुत सारा किताब है, है ना, हर किताब को कोशिश करो कि एक बार टच करके देखें कि क्या टॉपिक है नहीं है, और एक ही टॉपिक को पचास किताब से पढ़ने का जरूरत नहीं है, है ना। कोशिश करो अलग अलग टॉपिक को कवर करने का, खुद से पढ़ सकते हो तो खुद से पढ़ो, नहीं पढ़ सकते हो तो क्लासेस अगर आप करना चाह रहे हो तो किसी के पास भी कर सकते हैं। अगर मेरे पास करना चाह रहे हैं पर्सनली तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करें। व्हाट्सअप नंबर है six two zero zero six seven zero one double five, ये व्हाट्सअप नंबर है। इस व्हाट्सअप नंबर पे सिर्फ मैसेज कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारा मैसेज आ रहा है, है ना। आपका, आपको मैं इसी बैच में डाल दूंगा। और जो बेसिक लेवल का था, यानी डीजे देशमुख वन टू ये सब वाला जो था और बेसिक लेवल का था वो मैं पढ़ा चुका हूँ, लेकिन उसका वीडियो लेक्चर आपको मिल जाएगा ताकि आप देख सकते हो। और एडवांस लेवल का जो टॉपिक सब है जो मैं अभी फिलहाल पढ़ा रहा हूँ उस, उससे आपको मैं रूबरू कराऊंगा, डीप में पढ़ाऊंगा, कॉन्सेप्चुअल पढ़ाऊंगा, ताकि आपको पता रहे, है ना। प्रैक्टिकल रहिए हमेशा एग्जाम में, कभी भी इधर उधर का बात सुनने का कोशिश मत कीजिए, नेगेटिविटी से दूर रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो किताबों को, अपने पढ़ाई को समय दीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।